Very very good morning बच्चों। हमने ब्रांच अकाउंटिंग स्टार्ट किया था। ब्रांच अकाउंटिंग के अंदर मैंने आपको बताया था कि branch accounting point of view से दो तरह की होती हैं, एक डिपेंडेंट और दूसरा कौन सा बताया था, इंडिपेंडेंट। मैंने आपसे बोला था डिपेंडेंट ब्रांच, डिपेंडेंट ब्रांच वो ब्रांच होती है जिसके books of account head office he maintain करता है, जबकि इंडिपेंडेंट ब्रांच वो होती है जो अपने बुक्स ऑफ अकाउंट खुद मेंटेन करती है, हेड ऑफिस अपने separately books of account maintain करे, ब्रांच अपने separately books of account maintain करे, तो इसको हम क्या बोल देते हैं, independent branch. Independent branch double entry system पर होती है। आपको नॉर्मल अकाउंटिंग करना है, लेकिन कभी-कभी कुछ स्पेशल ट्रांजैक्शन के केस में हमको कुछ स्पेशल अकाउंटिंग याद रखना पड़ती है। उसमें मैंने आपको पहली पॉइंट बताया था कि बेटा अगर fix asset register head office maintain कर लेता है तो उस केस में अकाउंटिंग ध्यान रखना कि जब भी फिक्स असेट खरीदाई जाएंगी अकाउंटिंग एचओ की बुक्स में होंगी, ब्रांच की बुक्स में नहीं होंगी। ब्रांच भी अगर फिक्स असेट खरीदती है तो पेमेंट करती है तो पेमेंट की एंट्री तो करना पड़ेगी क्योंकि कैश गया है, लेकिन उसकी जगह फिक्स असेट अकाउंट ओपन नहीं होगा, एचओ अकाउंट ओपन हो जाएगा। डेप्रिसिएशन भी एचओ अकाउंट के थ्रू ही लगेगा। तो ये बातें हमने डिस्कस की थी। तो अकाउंटिंग मैंने आपको समझाई थी इसकी, fix asset register maintain by head office की। इसके बाद मैंने बोला था कुछ कॉमन एक्सपेंसेस होते हैं। कॉमन एक्सपेंसेस कभी-कभी ब्रांच बियर, ब्रांच को बियर करवाए जाते हैं। ब्रांच से बोला जाता है कि भाई कुछ पार्ट आप भी बियर करो, तो फिर ब्रांच को अपनी बुक्स में एंट्री डालना पड़ती है, common expenses account debit to HO. क्यों? क्योंकि पेमेंट तो एचओ ने किया होता है। तो ये वाला पॉइंट हमने डिस्कस किया था। इसके बाद बेटा नेक्स्ट पॉइंट हमने goods in transit, cash in transit के बारे में डिस्कशन किया था। मैंने आपसे बोला था goods in transit, cash in transit की अकाउंटिंग किसकी भी बुक्स में करो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर एचओ की बुक्स में अकाउंटिंग कर रहे हो तो goods in transit account debit, cash in transit account debit to branch होगी। ब्रांच की बुक्स में कर रहे हो तो भी goods in transit account debit branch, cash in transit account debit to HO होगा। अकाउंटिंग किसी की भी बुक्स में करो रिकंसिलेशन हो जाता है, इसलिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसकी बुक्स में कर रहे हो। लेकिन अगर क्वेश्चन स्पेसिफाई करता है कि भैया इसकी बुक्स में करना है तो जिसकी बुक्स में बोले उसी की बुक्स में करना। से उसने बोला है रिसीवर की बुक्स में करो तो फ्यूचर में अगर गुड्स ब्रांच को रिसीव होने वाला है तो ब्रांच की बुक्स में डाल देंगे, एचओ को रिसीव होने वाला है तो एचओ की बुक्स में। वो बोलता है सेंडर की बुक्स में करो तो सेंडर की बुक्स में डाल देंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मैंने आपसे बोला था अगर दोनों की बुक्स ऑफ अकाउंट पूछी जाती है तो ज्यादा बेटर रहेगा आप एचओ की बुक्स में ही करें अकाउंटिंग।
तो ये अपनी goods in transit cash in transit की बात हुई थी। लास्ट कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको बताया था वो था बेटा आपका एबनॉर्मल लॉस से रिलेटेड पॉइंट। नॉर्मल लॉस, देखो नॉर्मल लॉस तो ब्रांच का ब्रांच ही बियर करेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत है एबनॉर्मल लॉस की। मैंने आपसे बोला था एबनॉर्मल लॉस अगर ब्रांच के अंदर हुआ है, ब्रांच के अंदर ही हुआ है, तो हम ब्रांच से ही बियर करवा देंगे, एंट्री डाल देंगे। आप सारे बच्चों को पता है क्या एंट्री हो जाएगी, loss by fire account debit to goods receive from HO trading account, जो भी आपको लिखना है, और फिर ये कहां चला जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। ये हमने डिस्कशन किया था। लेकिन अगर ये लॉस रास्ते में हो गया था, इन ट्रांजिट हो गया था, और ब्रांच इसको डिनाई कर रही कि भैया ये लॉस हम बियर नहीं करेंगे, एचओ बियर करे, तो एचओ फिर एंट्री डालेगा। चूंकि ये लॉस है ब्रांच का लेकिन बियर कर रहा है एचओ, इसलिए एंट्री क्या डाल देगा, loss by fire account debit to branch account. ध्यान रखना यहाँ ट्रेडिंग नहीं आएगा, क्या आ जाएगा, loss by fire account debit to branch, और फिर ये लॉस बाय फायर एचओ अपने पीएनएल में भेज देगा। अगर इंश्योरेंस क्लेम वगैरह मिल रहा है तो इंश्योरेंस क्लेम से अकाउंटिंग एंट्री हो जाएगी। ये बात आपको ध्यान रखना है, यहाँ ट्रेडिंग अकाउंट के थ्रू अकाउंटिंग नहीं होगी, ब्रांच अकाउंट के थ्रू अकाउंटिंग होगी अगर एचओ लॉस बियर कर रहा है तो। बस ये स्पेशल पॉइंट था जो मैंने आपको समझाया था कि बेटा इतना ध्यान रखना, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर? गुड। इतना सबसे बनेगा कि नहीं? हेलो, वेरी गुड। कई बार <clears throat> यहां पर भी नुकसान ब्रांच में ही हुआ, मान लो लॉस कहां हुआ है बेटा, ब्रांच के अंदर ही हुआ है। और अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, बताओ अगर लॉस ब्रांच में हुआ है तो ये लॉस किसको बियर करना चाहिए, हेड ऑफिस को या ब्रांच को? विदिता, प्रिया, भूमि, बताओ बेटा ये लॉस किसको बियर करना चाहिए अगर ये लॉस ब्रांच में ही हुआ है तो? ब्रांच को बियर करना चाहिए। लेकिन as per accounting policy rules कई बार हेड ऑफिस बोल देता है कि एबनॉर्मल लॉस की अकाउंटिंग आप अपने यहां मत करना, हम देखना चाहते हैं कि ब्रांच एक्चुअल में प्रॉफिट में है कि लॉस में है, एक्चुअल में बिजनेस कर रही है या नहीं कर रही है, हम पता करना चाहते हैं और सही बिजनेस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालना चाहते हैं। तो बोलते हैं एबनॉर्मल लॉस की अकाउंटिंग हम कर लेंगे, आपको करने की जरूरत नहीं है, आप बियर नहीं करोगे। तो फिर अकाउंटिंग एंट्री क्या होगी? आपको पता है पहली एंट्री तो ब्रांच अपनी बुक्स में यही डालेगा, loss by fire account debit to goods receive from HO या फिर ट्रेडिंग अकाउंट, जो भी लिखना हो।
आप डायरेक्टली ट्रेडिंग भी लिख सकते हो क्योंकि goods receive from HO ultimately trading में जाएगा तो ट्रेडिंग अकाउंट लिख लो। पहली एंट्री तो यही हो जाएगी। और चूंकि एचओ बियर कर रहा है इसलिए फिर ये जो आप पी एंड एल में भेज रहे थे तो पी एंड एल में ना जाके लॉस कहां चला जाएगा, फटाफट बोलो, एचओ अकाउंट में चला जाएगा। कहां चला जाएगा? एचओ अकाउंट में। पहली एंट्री तो यही हो जाएगी, चूंकि ब्रांच में हुआ है इसलिए loss by fire account debit to trading या to goods receive from HO, उसमें से माइनस कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहली अकाउंटिंग एंट्री तो यही हो जाएगी। लेकिन दूसरी एंट्री जो ये लॉस हम ट्रांसफर करते थे पी एंड एल में ब्रांच के, वो ब्रांच के पी एंड एल में ट्रांसफर ना करके ब्रांच उसको कहां ट्रांसफर कर देगी बेटा? एचओ अकाउंट में ट्रांसफर कर देगी। तो नोट डाउन कर लो, if loss by fire in branch, loss by fire जो है वो ब्रांच में हुआ है बट बियर्ड बाय एचओ, लेकिन बियर जो है वो एचओ कर रही है, तो फिर अकाउंटिंग एंट्री में लॉस बाय फायर जो है वो हमारा अकाउंट फॉर तो होगा टोटल, लेकिन जितना भी नुकसान हुआ है वो एचओ अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा, एचओ उसकी अकाउंटिंग करेगा। तो फिर यहां एचओ को भी अपनी बुक्स में एंट्री डालना पड़ेगी। अब यहां चूंकि आपने एचओ को बियर करवाया है तो एचओ अपनी बुक्स में एंट्री डालेगा केवल इतने अमाउंट से। क्या एंट्री डालेगा? एंट्री डालेगा loss by fire account debit, loss by fire account debit. हो गया चालू, देखो एंट्री डालेगा loss by fire account debit, loss by fire को डेबिट कर देगा। टू, कहां हुआ था ये लॉस? इसके गुड्स में हुआ कि ब्रांच में हुआ है? ब्रांच में, तो ये अपनी बुक्स में लिख लेगा टू ब्रांच अकाउंट पहले तो। फिर ये लॉस बाय फायर एचओ अपने पी एंड एल में भेज देगा, तो एंट्री हो जाएगी P and L account debit to loss by fire. ये भी लिख लो अपनी बुक्स के अंदर, पॉइंट लिख लो, लॉस बाय फायर हुआ कहां पर? ब्रांच में, तो loss by fire in branch but beared by head office. अगर एचओ बियर कर रहा है इसको, भले ब्रांच में हुआ है लेकिन एचओ बियर कर रहा है, तो एंट्री होगी पी एंड एल की जगह ब्रांच लॉस को कहां ट्रांसफर कर देगी? एचओ अकाउंट में, और फिर एचओ उसको अपनी बुक्स में रिकॉर्ड कर लेगा, तो एंट्री हो जाएगी loss by fire account debit to branch account, और लॉस बाय फायर एचओ अपने पी एंड एल में भेज देगा। तो जो लॉस ब्रांच के पी एंड एल में जाना था वो लॉस किसके पी एंड एल में चला जाएगा? एचओ के पी एंड एल में चला जाएगा। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो ये हो गया हमारा loss by fire in branch but beared by head office. ये थर्ड केस होता है, ये तभी करना जब क्वेश्चन स्पेसिफाई करे। If question is silent तो जिसका लॉस है उसी को बियर करा देंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो तीन केसेस हो गए बेटा। पहला केस मैंने आपको सिखाया था कल। फर्स्ट केस क्या सिखाया था कि जिसका लॉस है उसी की बुक्स में बुक होगा, उसी के पी एंड एल में जाएगा। दूसरा केस मैंने बोला था इन ट्रांजिट का लॉस आप एचओ की बुक्स में ही डालोगे, ब्रांच इसकी कोई एंट्री नहीं करेगी। इन ट्रांजिट लॉस की ब्रांच अपनी बुक्स में कोई एंट्री नहीं करेगी, ध्यान रखना। ये एंट्री किसके बुक्स में होंगी, फटाफट बोलो, हेड ऑफिस के बुक्स में होंगी। तीसरा केस आज मैंने बताया कि लॉस हुआ ब्रांच में, थर्ड केस है, लॉस हुआ कहां पर, फटाफट बोलो, ब्रांच में, लेकिन बियर कौन कर रहा है, हेड ऑफिस। तो दोनों की बुक्स में अकाउंटिंग डालना पड़ेगी। किसकी बुक्स में एंट्री होगी फिर, दोनों की। पहले तो जो लॉस हुआ है उसकी एंट्री डालेगा ब्रांच, फिर उसको एचओ अकाउंट में ट्रांसफर करने की एंट्री डालेंगे। क्या ये बात समझ में आ गई? तो तीन केसेस होते हैं, ये तीनों केसेस आपको समझ में आ गए क्या? ऑनलाइन वाले बच्चे, ऑनलाइन वाले बच्चे क्लियर हैं? विदिता एस सर, बाकी बच्चे भूमि, हर्षवर्धन, कनिष्का, बेटा कुल मिला के आठ जनरल एंट्री सीखना है, काम खत्म हो जाएगा। देखो लॉस की एंट्री हमको आती थी, loss by fire account debit to trading account, ये तो हम लिखेंगे ही लिखेंगे। बस ये ध्यान रखना पी एंड एल में ना भेज के कौन से अकाउंट में भेज देंगे, हेड ऑफिस अकाउंट में, क्योंकि एचओ बियर कर रहा है। समझ में आ रहा कि नहीं? और फिर एचओ अपने पी एंड एल में लिख लेगा इसको ब्रांच अकाउंट के थ्रू। तो ये था बेटा हमारा क्या, एबनॉर्मल लॉस की अकाउंटिंग इस तरह से होगी। अब आता है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, लिखें जरा फिफ्थ एडजस्टमेंट जो आपको समझना है वो है branch debtor directly goods return to HO. Branch के डेटर ने गुड्स डायरेक्टली रिटर्न कर दिया किसको, फटाफट बोलो, एचओ को। अब जरा यहां ध्यान से समझना ताकि पॉइंट आपको सारी बातें क्लियर हो। बेटा स्टार्टिंग से समझेंगे, कुछ ट्रांजेक्शन्स को देखना है यहां पर। सबसे पहले तो एचओ ने गुड्स भेजा ब्रांच को, goods sent to branch by head office. कोई बच्चा मेरे को बताए क्या जनरल एंट्री होगी इसकी? ब्रांच ने ब्रांच को गुड्स बेचा हेड ऑफिस ने, क्या जनरल एंट्री होगी बताएं इसकी, किसकी बुक्स में होगी entry? Head office. Head office अपनी बुक्स में क्या एंट्री डालेगा बोलो, आप सबको पता है एंट्री डालेगा क्या, Branch अकाउंट डेबिट। वो इसको सेल मान लेगा तो डेटर को डेबिट कर देगा ब्रांच को, और टू सेल, सेल का नाम क्या लिखेंगे यहां पर, टू सेल लिखेंगे, गुड्स सेंड टू ब्रांच लिख देंगे, गुड्स सेंड टू ब्रांच से एक लाख रुपए का गुड्स बेचा, तो एक लाख रुपए से वो एंट्री डाल देगा, कोई दिक्कत नहीं है। इतना क्लियर है? अच्छा, ब्रांच अपनी बुक्स में क्या एंट्री डालेगी इसकी, सोचो जरा। ब्रांच को ये गुड्स मिला होगा तो ब्रांच ने अपनी बुक्स में क्या एंट्री डाली होगी, चलो वेरी गुड, वो परचेज की एंट्री डालेगी, goods receive from head office account debit to, क्या लिख लेगी? हेड ऑफिस। कितने रुपए से? एक लाख रुपए से। काम खत्म। सारे बच्चे बताओ क्या इस अकाउंटिंग में किसी को कोई दिक्कत? अब हुआ ये, ब्रांच ने, ब्रांच ने क्या किया, इसी में से कुछ गुड्स, या चलो अभी पूरा गुड्स, पूरा गुड्स, पूरा का पूरा गुड्स क्या किया ब्रांच ने, एक पर्सन है डेटर, ये हमारा कोई ब्रांच का डेटर है, कस्टमर है, ब्रांच का गुड्स ब्रांच के पास आया और आके बोलता है भैया मेरे को गुड्स दे दो। तो ब्रांच ने ये गुड्स किसको सेल कर दिया? जरा ध्यान से सोचो, ये गुड्स किसको सेल कर दिया? बोलो, थर्ड पार्टी को सेल कर दिया, sold it at the rate of rupees one lakh twenty five thousand, एक लाख पच्चीस हजार में बेच दिया। अब सोचो जरा, ब्रांच ने सेल किया है, बताओ इसकी एंट्री किसके बुक्स में होगी? ब्रांच ने सेल किया है, बताओ इसकी एंट्री किसके बुक्स में होगी? एचओ की बुक्स में होगी कि ब्रांच की बुक्स में होगी? ब्रांच की बुक्स में। क्या एंट्री डाली होगी बताओ सेल करने की? सोचो सोचो जल्दी से, क्या एंट्री डाली होगी? Debtor account debit to sales, कितने से? एक लाख पच्चीस हजार। बताओ, तीन एंट्री में किसी को कोई दिक्कत? ये एंट्री हो चुकी थी, ये एंट्री हो चुकी है। हुआ ये कि अब ये जो ब्रांच का कस्टमर है, ये ब्रांच का डेटर जो है, that is a customer of branch, branch customer नालायकी कर गया, इसको गुड्स पसंद नहीं आया। अब इसको गुड्स पसंद नहीं आया तो बताओ ये गुड्स इसको किसको लौटाना था? ब्रांच को ही लौटाना चाहिए था इसको, क्योंकि इसने ब्रांच से खरीदा था। बट इसने क्या किया, ये गुड्स किसको दे के आ गया? सारे बच्चे जल्दी से बताओ, ये गुड्स किसको दे के आ गया वापस? बोलो। ये भाई ये गुड्स हेड ऑफिस को दे के आ गया। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? बोलो। तो इसने ये गुड्स किसको वापस लौटा दिया? जोर से बोलो, हेड ऑफिस को वापस लौटा दिया। अब ये बात उठी है कि हेड ऑफिस को ये गुड्स वापस आ गया। पहले पॉइंट तो सारे बच्चे समझ पा रहे हैं कि नहीं, हुआ क्या? बोलो क्या क्या हुआ है बताओ जरा। पहले हेड ऑफिस ने ब्रांच को गुड्स भेजा, वही गुड्स ब्रांच ने किसको बेच दिया? उधारी में किसी कस्टमर को बेच दिया, और कस्टमर ने ये गुड्स वापस लौटा दिया है। क्या ये बात समझ में आएगी नहीं? अब ट्रांजेक्शन एक हुआ, ट्रांजैक्शन क्या है फटाफट बोलो, एक हुआ है, एक ट्रांजैक्शन है, एक ही ट्रांजैक्शन है मतलब हाँ। गुड्स किसको लौटा दिया गया है बोलो, हेड ऑफिस को। तो ट्रांजैक्शन तो एक ही है, लेकिन एक्चुअल में इसमें दो ट्रांजैक्शन छुपे हुए हैं, एक नहीं, कितने ट्रांजैक्शन छुपे हैं, दो। ये एक ट्रांजैक्शन भले आप इसको एग्जाम में लिखा हुआ मिले कि एक ट्रांजैक्शन है, लेकिन एक्चुअल में ये एक ट्रांजैक्शन नहीं है, ये कितने ट्रांजैक्शन है फटाफट बोलो। तो ध्यान रखेंगे सारे बच्चे, ये दो ट्रांजैक्शन है। कितने ट्रांजैक्शन है फटाफट बोलो, दो ट्रांजैक्शन है। ये जो यहाँ गुड्स वापस लौट रहा है ये एक ट्रांजैक्शन नहीं है, कितने ट्रांजैक्शन है फटाफट बोलो, दो ट्रांजैक्शन हो रहे हैं। दो कौन कौन से सोचो। ब्रांच के लिए ये सेल्स रिटर्न है, ब्रांच के लिए क्या है, जो गुड्स बेचा था वो वापस आ गया मतलब सेल्स रिटर्न है। ब्रांच के लिए सेल्स रिटर्न है कि नहीं बोलो, हाँ या ना। और एचओ के लिए गुड्स रिटर्न है, एचओ के लिए सेल्स रिटर्न थोड़ी ना है। एचओ के लिए जो गुड्स एचओ ने भेजा था वही गुड्स वापस आ गया एचओ के पास, बोलो हाँ या ना। तो एचओ के लिए क्या है, गुड्स रिटर्न है। मतलब ट्रांजैक्शन एक नहीं है, दो ट्रांजैक्शन मान के चलोगे इसको। कितने ट्रांजैक्शन मानोगे सारे बच्चे बताओ, इसको कितने ट्रांजैक्शन ट्रीट करोगे आप अपनी बुक्स में बोलो, दो। ये बेसिकली दो ट्रांजैक्शन का रोल अदा करता है। एक, ब्रांच इसको क्या मानेगी सारे बच्चे बताओ, ब्रांच इसको क्या एज्यूम करेगी बोलो। ब्रांच बोलेगी भैया ये मेरी सेल्स रिटर्न है क्योंकि गुड्स वापस लौट गया है। समझ में आई बात कि नहीं? ब्रांच इसको क्या बोलेगी, ये मेरी क्या है, ये मेरी सेल्स रिटर्न है, गुड्स वापस आ गया है। और एचओ इसको क्या मानेगा, एचओ इसको सेल्स रिटर्न थोड़ी ना मानेगा, एचओ इसको क्या मानेगा, एचओ इसको गुड्स रिटर्न मानेगा। समझ में आया? एचओ इसको क्या मानेगा, गुड्स रिटर्न मानेगा। एचओ इसको गुड्स रिटर्न मान लेगा। क्या ये सबको समझ में आया कि नहीं? तो that is a goods return, याद रहेगा। एनी डाउट? तो नोट डाउन कर लो। एग्जाम में अगर ये ट्रांजैक्शन आपको मिलता है तो आप इस ट्रांजैक्शन को एक ट्रांजैक्शन नहीं मानोगे, पहली बात तो इसको दो ट्रांजैक्शन ट्रीट करोगे। एक ट्रांजैक्शन कौन सा मानोगे फटाफट बोलो, गुड्स रिटर्न, और दूसरा ट्रांजैक्शन क्या मानोगे, सेल्स रिटर्न। समझ में आया? पक्का?
दुर्गेश, तो वीडियो थोड़ा सा बार बार आ रहा जा रहा, देखना एक बार आके। वीडियो आ रहा जा रहा बार बार। हाँ, इतना सबको समझ में आ गया कि नहीं? तो सारे बच्चे ध्यान रखेंगे। अब बताओ, अगर मैं इसकी अकाउंटिंग करना चाहता हूं, सब कुछ सही करना चाहता हूं, सब कुछ सही करना चाहता हूं, तो बताओ सब कुछ सही कैसे होगा? दोनों में एंट्री डालना पड़ेगी, एचओ की बुक्स में भी और ब्रांच की बुक्स में भी। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, ब्रांच की बुक्स में अकाउंटिंग होगी सेल प्राइस पर। कौन सी प्राइस पर? सेल प्राइस पर। क्यों? क्योंकि सेल्स रिटर्न की अकाउंटिंग सेल्स प्राइस पर होती है। That is very very important. Branch की बुक्स में इसकी अकाउंटिंग कौन सी प्राइस पर होगी? सेल्स प्राइस पर। लेकिन एचओ की बुक्स में सोचो, एचओ इसको अपनी बुक्स में कौन सी प्राइस पर रिकॉर्डिंग करेगा? कॉस्ट प्राइस या इनवॉइस प्राइस, जितने पे उसने भेजा था। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो अपनी यहाँ रिकॉर्डिंग करेगा कौन सी प्राइस? कॉस्ट प्राइस, या जो भी इनवॉइस प्राइस पे भेजा था तो इनवॉइस प्राइस पर, कॉस्ट पे भेजा था तो कॉस्ट प्राइस पे, जिस प्राइस पे भेजा था उस प्राइस पे रिकॉर्ड करेगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? बोलो। तो एचओ अपनी बुक्स में कॉस्ट प्राइस पे रिकॉर्ड करेगा। तो ये दो अकाउंटिंग एंट्री सबको क्लियर हुई कि नहीं? पक्का? तो इस तरह से अकाउंटिंग एंट्रीज होंगी। अब सोचो, अगर ये दोनों एंट्रियां दोनों की बुक्स में डाल दूं तो एक्चुअल में सारे ट्रांजेक्शन कैंसिल हो जाएंगे, क्योंकि ब्रांच के पास गुड्स है ही नहीं। बोलो हाँ है ना? तो ब्रांच अपनी यहाँ वो बुक्स की एंट्री कैंसिल करेगा, एचओ के पास गुड्स है नहीं, एचओ अपने यहाँ कैंसिल, एचओ के पास गुड्स वापस आ गया तो एचओ अपने पास गुड्स की रिकॉर्डिंग वापस करेगा। तो बताओ, in the books of head office, head office की बुक्स में इसकी क्या एंट्री डालूंगा? बोलो सारे बच्चे बताओ जरा, हेड ऑफिस क्या करेगा? इसकी इस एंट्री को जो भेजी थी गुड्स, उस एंट्री को अपनी बुक्स में रिवर्स करेगा कि नहीं? उस एंट्री को रिवर्स कर देगा। किसकी बुक्स में? फटाफट बोलो। एचओ की बुक्स ऑफ अकाउंट में क्या एंट्री हो जाएगी? सारे बच्चे जल्दी से बताओ। Goods sent to branch account debit, entry को रिवर्स कर देगा। टू क्या लिख देगा? जोर से बोलो। मतलब वो ये मानेगा कि गुड्स कस्टमर ने रिटर्न नहीं किया, ब्रांच ने रिटर्न किया है। तो ये अज्यूम करके एंट्री डाल देगा, goods sent to branch account debit to branch account, entry को रिवर्स कर देगा, रिटर्न की एंट्री डाल देगा। क्लियर है कि नहीं? और इधर ब्रांच की बुक्स में सारे बच्चे बताओ, ब्रांच अपनी बुक्स में क्या एंट्री डाल देगी? बोलो।
Very good. ब्रांच अपनी बुक्स में एंट्री डाल देगी, sales return account debit to debtor, debtor को कैंसिल करेगी। क्या ये बात समझ में आएगी नहीं? तो sales return account debit to debtor डाल देगी, काम खत्म हो जाएगा। आई होप सबको क्लियर हो गया होगा। कर लोगे कि नहीं? पक्का? इधर क्या लाइट फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा है, तो ये सब वायर वायर खराब है, देखो ये आ रहा जा रहा ना, देखो ना। इतना समझ में आ गया तुमको? हम्म? थोड़ा सा आईपैड भी सेट कर देना, ये आईपैड काला काला दिख रहा है यहाँ। अरे लाइट फ्लक्चुएशन से है। अरे इधर लाइट फ्लक्चुएशन चल रही है, ये सब लाइटें आइटें पता नहीं इसमें से भी आवाज़ आती रहती है उल्टी सीधी। इलेक्ट्रिशियन को बुला के सारे वायर चेंज करवाओ यहाँ के।
शिफ्ट दबा, शिफ्ट दबा, सॉरी अल्ट अल्ट दबा, अल्टर करना, आप शिफ्ट दबा। हाँ, गुड्स हेड ऑफिस अपनी बुक्स में क्या एंट्री डाल देगा सोचो बेटा। ये एंट्री तो पहले हो चुकी होंगी, गुड्स भेजने की एंट्री हो चुकी होगी, इधर गुड्स रिसीव होने की एंट्री हो चुकी होगी पहली बात तो। तो पहले एक दो ट्रांजेक्शन तो आप समझो, दो ट्रांजेक्शन सबको समझ में आ गए कि नहीं? कौन कौन से? एक ब्रांच का ट्रांजेक्शन समझ में आ गया पहले तो, क्या समझ में आया ब्रांच का ट्रांजेक्शन बोलो? गुड्स रिसीव किया उसकी एंट्री हुई, फिर सेल्स रिटर्न किया ये एंट्री हुई। इतना सबको समझ में आया कि नहीं आया पहले तो ये बताओ। पक्का? पक्का? गुड। अगर इतना समझ में आ गया है तो अब आपको आगे समझ में आएगा। अब देखो ये अकाउंटिंग एंट्री तो हो गई हमारी। अब जरा एक स्पेशल ट्रांजेक्शन सोचो कि ब्रांच एचओ ने इसको क्या मान लिया। सारे बच्चे बताओ जरा, एचओ ने इसको क्या मान लिया है, जोर से बोलो। ब्रांच ने गुड्स रिटर्न किया है तो क्या ब्रांच ने इसकी एंट्री डाली? नहीं, तो ब्रांच को एक एंट्री और डालना पड़ेगी। क्या सोचो कि एचओ को ये गुड्स उसने क्या कर दिया है, रिटर्न कर दिया है। समझ में आया कि नहीं? तो ब्रांच अपनी बुक्स में एक एंट्री और डालेगा। क्या एंट्री डालेगा? सारे बच्चे जल्दी से सोचो क्या एंट्री डालेगा, बोलो। ब्रांच की बुक्स में एक एंट्री और होगी, बोलो कौन सी?
जो ये एंट्री इसने डाली थी कि भाई गुड्स रिसीव हुआ, अब ये गुड्स तो वापस एचओ के पास पहुंच गया है, तो इसकी एंट्री क्या डालना पड़ेगी, जोर से बोलो, HO account debit to goods receive from HO account. ये एंट्री और डालना पड़ेगी, रिवर्स एंट्री एक और करना पड़ेगी। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? तो ये एंट्री जो डाली थी इस एंट्री को भी उसको रिवर्स करना पड़ेगा, और ये कितने रुपए से होगा बोलो, एक लाख रुपए से। तो बेसिकली अकाउंटिंग एंट्री कितनी होंगी फटाफट बोलो, तीन होंगी। मतलब ब्रांच की बुक्स में एक तो सेल्स रिटर्न है ही, साथ ही साथ क्या करना पड़ेगा ब्रांच को, इसको गुड्स रिटर्न भी मानना पड़ेगा। समझ में आया कि नहीं? ये गुड्स रिटर्न टू एचओ हुआ है ये भी मानना पड़ेगा। और ये कौन सी प्राइस पर होगा ब्रांच की बुक्स में, सोचो, कॉस्ट प्राइस पे। कौन सी प्राइस पर? कॉस्ट प्राइस पर। तो बेटा सेल्स रिटर्न तो होगी सेल्स प्राइस पर, एक लाख पच्चीस हजार पर एंट्री होगी। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है कि नहीं? सेल्स रिटर्न की एंट्री तो एक पच्चीस पर होगी, लेकिन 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 बाकी दो एंट्रियां कौन सी प्राइस पर होंगी बोलो, कॉस्ट प्राइस पर। कौन सी प्राइस पर होंगी? कॉस्ट प्राइस पर होंगी। तब जाके ये सारे अकाउंट टैली होंगे। कैसे, देखो मैं आपको समझाता हूं, ब्रांच का ट्रेडिंग बना के बताता हूं। देखो जरा, ब्रांच का ट्रेडिंग अकाउंट, ब्रांच का ट्रेडिंग अकाउंट बताओ, इसको गुड्स आया था कि नहीं आया था? तो ये क्या लिखा होगा, to goods receive from HO. कितने का गुड्स आया था? एक लाख का। इसने गुड्स को क्या कर दिया था, फटाफट बोलो, इसने इस गुड्स को क्या कर दिया था, कितने में? एक लाख पच्चीस हजार। फिर कस्टमर ने ये गुड्स वापस लौटा दिया, तो एंट्रीज को कैंसिल करना है। अब कैंसिल कैसे करेंगे, तो बेटा ये एक लाख रुपए भी कैंसिल करना पड़ेगा, यहां पर करना पड़ेगा कि नहीं? और ये जो सेल की है आपने, कितने की, जोर से बोलो, एक लाख पच्चीस हजार की, ये सेल भी आपको क्या करना पड़ेगी बोलो, कैंसिल करना पड़ेगी, तब जाके सब कुछ सही होगा। तो सेल्स के नीचे तो क्या लिख देंगे फटाफट बोलो, सेल्स रिटर्न। कितने की प्राइस लिखोगे, एक पच्चीस की, तो एक एंट्री तो ये होगी, तब जाके ये बैलेंस जीरो होगा। सेम एक लाख रुपए का ये जो गुड्स रिटर्न हुआ था ये भी कैंसिल करना पड़ेगा, बोलो हाँ है ना, तो ये भी लिखोगे return, return to HO, HO को रिटर्न कर दिया, कितने रुपए का, एक लाख का, क्योंकि गुड्स एचओ के पास पहुंच गया है। तब जाके ब्रांच के सारे ट्रांजेक्शन कैंसिल होंगे कि नहीं? नहीं तो ब्रांच के कैंसिल ही नहीं होंगे। तो ब्रांच की बुक्स में कितनी अकाउंटिंग एंट्री होंगी, दो। क्लियर है कि नहीं? तो ब्रांच की बुक्स में दो अकाउंटिंग एंट्री होंगी। एचओ अपनी बुक्स में कितनी एंट्री डालेगा, एचओ अपनी बुक्स में कितनी एंट्री डालेगा, एक एंट्री डालेगा। क्या मानते हुए, वो डेटर से पैसा गुड्स आया है ये नहीं मानेगा, वो किससे गुड्स आया है, ब्रांच से आया है, वो ये मानेगा, तब जाके ब्रांच का ट्रेडिंग टैली होगा। सोचो, ये ब्रांच का ट्रेडिंग था, सॉरी एचओ का ट्रेडिंग है। एचओ ने पहले तो ये गुड्स खरीदा होगा तब तो ब्रांच को भेजा होगा कि नहीं? तो एचओ की बुक्स में क्या आ रहा होगा, यहां पर टू परचेस आ रहा होगा, पहले तो लिखा था कि नहीं, कितने रुपए का, एक लाख का गुड्स खरीदा होगा। फिर उसने गुड्स किसको भेज दिया था बोलो, ब्रांच को, तो by goods send to branch लिख रखा होगा यहां पर, कितना, एक लाख। अब क्या हुआ, ये गुड्स वापस आ गया कि नहीं, तो उसको यहां से कैंसिल करना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा, गुड्स रिटर्न बाय ब्रांच, बोलो हाँ है ना, कितने रुपए, एक लाख। तब जाके बैलेंस के लिए होगा। और यहां हमारा क्या एचओ की बुक्स में, चूंकि ये गुड्स अब एचओ के पास है तो यहाँ क्लोजिंग स्टॉक में दिखेगा, कितने रुपए का, जोर से बोलो, एक लाख का। क्या ये सबको समझ में आ गया? तो ये टैली होगा, इसका ट्रेडिंग टैली होगा, नहीं तो इसका ट्रेडिंग भी टैली नहीं होगा। समझ में आया कि नहीं? तो एंट्री एक है, ट्रांजैक्शन एक है, क्या कि ब्रांच के डेटर ने गुड्स डायरेक्टली एचओ को दे दिया, लेकिन अकाउंटिंग दो चीजों की होगी, एक, एक तो सेल्स रिटर्न और दूसरा गुड्स रिटर्न। और जब गुड्स रिटर्न की एंट्री डालोगे तो ये मत कर लेना कि केवल एचओ की बुक्स में डालो, किसकी बुक्स में डालना पड़ेगी, ब्रांच। ब्रांच के लिए दो ट्रांजैक्शन है, मैं आपको यही बोल रहा था, ब्रांच के लिए कितने ट्रांजैक्शन है, दो। एक कौन सा, सारे बच्चे बताओ, सेल्स रिटर्न, और दूसरा कौन सा, गुड्स रिटर्न। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको सेल्स रिटर्न की अकाउंटिंग करना है सेल प्राइस पर, और गुड्स रिटर्न की अकाउंटिंग करोगे कॉस्ट प्राइस पर। तो एंट्रियां दो होंगी। क्लियर है कि नहीं? किसकी बुक्स में, जोर से बोलो, ब्रांच की बुक्स में। क्या एंट्री होगी, सबको समझ में आ गया कि नहीं? ध्यान रखना ये ऊपर वाली एंट्रियां हो चुकी होंगी, आपको केवल ये अकाउंटिंग एंट्रीज डालना पड़ेंगी, तब जाके सब कुछ टैली होगा। क्लियर? विदिता, हर्षवर्धन समझ में आ गया? प्रिया क्लियर है बेटा? हाँ। रितु बेटा क्लियर है? प्रिया हाँ, गुड बेटा। इस तरह से अकाउंटिंग एंट्रीज होंगी। तो ये थी बेटा हमारी क्या अकाउंटिंग से रिलेटेड पॉइंट कि जब भी गुड्स रिटर्न होगा तो इस तरह से अकाउंटिंग एंट्रीज डालना पड़ेंगे। कर लोगे ये वाला ट्रांजैक्शन? सेम बेटा, HO directly paid to branch creditor. HO ने सीधा किसके क्रेडिटर को पेमेंट कर दिया, ब्रांच के क्रेडिटर को पेमेंट कर दिया। नेक्स्ट लिखें, HO directly paid to branch creditor. Point आता है कि भैया एचओ ने डायरेक्टली ब्रांच के क्रेडिटर को पेमेंट कर दिया। अब हुआ क्या होगा, आप सारे बच्चे बताओ। ब्रांच ने पहले तो गुड्स खरीदा होगा किसी बंदे से, बोलो।
और उधारी में खरीदा होगा, तो बताओ क्या एंट्री डाल रखी होगी इसकी? इसने ब्रांच ने अपनी बुक्स में एंट्री डाल रखी होगी purchase account debit to creditor से दो लाख रुपए का गुड्स मान लो ब्रांच ने खरीदा था। अब हुआ ये कि इसका पेमेंट करना किसको था? जब ब्रांच का ट्रांजैक्शन है तो ब्रांच को पेमेंट करना चाहिए था, लेकिन पेमेंट इस क्रेडिटर को किसने दे दिया? सीधा पेमेंट किसको कर दिया? फटाफट बोलो, एचओ ने कर दिया। तो ये कौन सा केस हो गया? फटाफट बोलो, जो ये एचओ था हमारा हेड ऑफिस था, इसने सीधा पेमेंट किसको कर दिया? बोलो, किसको पेमेंट कर दिया? बोलो, ब्रांच के क्रेडिटर को सीधा पेमेंट कर दिया। अब जरा इस ट्रांजैक्शन का इंपैक्ट सोचो, कैश किसकी गई? एचओ की। तो कैश कम होगी कि नहीं एचओ की? लेकिन क्रेडिटर किसके कम होंगे? ब्रांच के। ब्रांच के क्रेडिटर कम करना है। तो एचओ ये मानेगा कि पहले उसने कैश ब्रांच को दिया और ब्रांच ने फिर कैश किसको दे दिया? क्रेडिटर। मतलब वो ये नहीं मानेगा कि उसने क्रेडिटर को पेमेंट किया, वो क्या मानेगा कि उसने पेमेंट किसको दे दिया है? ब्रांच को कैश दिया। तो पहले ये मान लेते हैं कि कैश किसको भेजी गई? ब्रांच को। ब्रांच को भेजी गई तो एचओ अपनी बुक्स में क्या एंट्री डालेगा? सोचो बेटा, एचओ अपनी बुक्स में क्या एंट्री डाल देगा? बोलो, branch account debit to cash account. Very good. वो ये मानेगा कि उसने कैश किसको भेजी है? फटाफट बोलो, ब्रांच को भेजी है, तो वो अपनी कैश कम कर लेगा और लिख देगा branch account debit to cash account. कितने रुपए से? जोर से बोलो, दो लाख। और यहां जो कैश कहां से आई थी? फटाफट बोलो, जो कैश कहां से आई थी? हेड ऑफिस से। वो कैश ब्रांच ने किसको दे दी? क्रेडिटर को दे दी। क्रेडिटर कम करेंगे तो क्रेडिटर अकाउंट डेबिट, क्रेडिटर को डेबिट कर देंगे। ये किसकी बुक्स है बेटा? ब्रांच की। ब्रांच की बुक्स में क्रेडिटर अकाउंट डेबिट होगा टू, लेकिन एक्चुअल में बताओ क्या कैश आई और कैश गई क्या? नहीं, तो कैश आना जाना नहीं लिखेंगे, सीधा क्या लिख देंगे? पहले मैं लिखूं cash account debit to HO, फिर लिखूं creditor account debit to cash, उससे अच्छा सीधा क्या लिख दूं? क्रेडिटर टू एचओ अकाउंट। समझ में आया कि नहीं? कितने रुपए से? दो लाख रुपए से। तो काम खत्म हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? हाँ, डायरेक्टली कर दो आप, आप चाहो तो कर सकते हो। पहली एंट्री क्या डालो? Cash account debit to HO, फिर creditor account debit to cash. तो अननेसेसरी क्या हो गया? कैश डेबिट होगा फिर कैश क्रेडिट होगा, जबकि एक्चुअल में ब्रांच को ना तो कैश मिली है ना दी है। तो नॉर्मल एंट्री डाल देगी ब्रांच क्रेडिटर अकाउंट डेबिट करके टू एचओ लिख देगी, क्योंकि एचओ ने पेमेंट कर दिया इसका। बात समझ में आ गई कि नहीं? तो इस तरह से अकाउंटिंग एंट्रीज हो जाएंगी। बोलो कोई डाउट? तो ये था बेटा हमारा कौन सा, फटाफट बोलो, adjustment number six. Next adjustment stock reserve. कौन सा? स्टॉक रिजर्व। ठीक है, जरा स्टॉक रिजर्व।
स्टॉक रिजर्व का एडजस्टमेंट केवल एचओ की बुक्स में होगा, पहली बात तो ये लिख लो, always recording in HO books. Stock reserve हमेशा किसकी बुक्स में बनेगा? HO. It is not open in branch books. Branch की बुक्स में कभी भी स्टॉक रिजर्व ओपन नहीं होगा। हमेशा स्टॉक रिजर्व किसकी बुक्स में बनता है? एचओ की बुक्स में। और ये कब बनेगा? जब ब्रांच गुड्स सेंड करती है। कौन सी प्राइस पर? That is very very important. कौन सी प्राइस पर बेच रही है बोलो? इनवॉइस प्राइस पर। जब ब्रांच गुड्स इनवॉइस प्राइस पर सेल करेगी तो स्टॉक रिजर्व का क्वेश्चन अराइज होगा, वो भी किसकी बुक्स में? बोलो बुक्स में। सब कुछ एचओ के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना, क्लियर है कि नहीं? मतलब इसकी अकाउंटिंग, अकाउंटिंग सब एचओ करेगा, ब्रांच इसकी कोई अकाउंटिंग नहीं करेगी, ब्रांच को कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो जरा ध्यान से समझना ताकि पॉइंट आप सारे बच्चों को क्लियर हो। इसको समझने के लिए आपको तीन कॉन्सेप्ट समझना है। पहले तो जीपी रेट का कॉन्सेप्ट समझ में अच्छे से आना चाहिए, दूसरा कैलकुलेशन ऑफ स्टॉक रिजर्व समझ में आना चाहिए, और तीसरा जरा एंट्री समझेंगे। ये तीन बातें हम डिस्कस करेंगे तो हमारा स्टॉक रिजर्व का पॉइंट अपने आप समझ में आ जाएगा। सबसे पहले तो मैं आपको जीपी रेट सिखा देता हूं। बच्चों जीपी रेट जो होती है, जिन बच्चों को आती है वो तो बढ़िया है, बट जिन बच्चों को नहीं आती वो लिख लो। जीपी रेट दो तरह की होती है, एट कॉस्ट और एट सेल्स। ऑन कॉस्ट लिखो, ऑन कॉस्ट और ऑन सेल्स या इनवॉइस प्राइस। क्लियर? ये दो तरह से निकलती है। कैसे? बेस, जिस चीज को बेस बना के निकाला गया है, जिस चीज को भी क्या बनाया गया बेटा? बेस, उस पर जीपी रेट लगती है। से जैसे मैं बोलूं, मैंने जीपी रेट का फॉर्मूला लिखा, से मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं। अगर मैं बोलूं कि कॉस्ट है मान लो एक लाख रुपए और जीपी ले रहा हूं बेटा मैं पच्चीस हजार रुपए, तो मेरी इनवाइस प्राइस या सेल्स प्राइस मेरे लिए क्या हो जाएगी? फटाफट बोलो, एक लाख पच्चीस हजार।
अब देखो यहां मैं जीपी रेट निकालूं, जीपी रेट, जीपी रेट निकालो तो जीपी रेट का फॉर्मूला सारे बच्चों को पता है, ग्रॉस प्रॉफिट ऊपर आएगा, अब नीचे आएगा बेस, नीचे क्या आता है? बेस। बेस अगर मैंने कॉस्ट को बना लिया, बेस किसको बना लिया? कॉस्ट को, और इंटू हंड्रेड करूं तो ये मेरा जीपी रेट क्या बन जाएगा? फटाफट बोलो। पच्चीस हजार को अगर मैं डिवाइड कर दूं कॉस्ट से, कॉस्ट कितनी है बेटा? एक लाख, इंटू कितना कर दूं? हंड्रेड, तो बताओ ये मेरी रेट कौन सी रेट बन जाएगी? ये ट्वेंटी फाइव परसेंट आएगी, लेकिन ये किस पर आएगी? ये कहलाने लगेगी ऑन कॉस्ट। क्यों? क्योंकि आपने बेस किसको बनाया? फटाफट बोलो, कॉस्ट को। क्लियर है कि नहीं? जब हम कॉस्ट को बेस बनाते हैं तो रेट किस पे आती है? फटाफट बोलो, कॉस्ट पर। लेकिन अगर क्या हो, अगर मैं बेस सेल प्राइस को बनाऊं तो देखो जीपी कभी चेंज नहीं होता, जीपी वही रहेगा जो ऊपर था, लेकिन नीचे वाली चीज चेंज कर रहा हूं, बेस चेंज कर रहा हूं। बेस को मैं क्या लिख दूं फटाफट बोलो, सेल्स या इनवॉइस प्राइस से डिवाइड कर दूं इंटू हंड्रेड, तो सारे बच्चे बताओ यहां पर जीपी वही रहेगा पच्चीस हजार, और डिवाइड बाय एक लाख पच्चीस हजार कर दूं, सेल्स मेरी एक लाख पच्चीस हजार है, इंटू हंड्रेड करूं तो सारे बच्चे जल्दी से बताओ मेरे को यहां पर रेट सेम आई कि रेट अलग हो गई? रेट अलग हो गई। तो आप बताओ दोनों में रेट अलग अलग है कि नहीं? तो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये होता है कि अगर परसेंटेज के पीछे कॉस्ट लिखा है तो ये रेट कॉस्ट पे ही लगेगी, और परसेंटेज के पीछे अगर सेल लिखा है तो सेल वाली रेट किस पे लगेगी? सेल पे ही लगेगी। जो प्राइस वाली रेट होती है वो रेट उसी पर अप्लीकेबल होगी। आप ऐसा नहीं कर सकते कि 25% को एक पच्चीस पे लगा दो, सेल प्राइस पे लगा दो। सोचो क्या हो अगर मैं इस 25% को एक पच्चीस पे लगा दूं तो क्या मेरा जीपी सही आएगा? नहीं, जीपी सही नहीं आएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो जो रेट जैसी होगी अप्लाई भी आपको उसी पर करना पड़ेगा। समझ में आया कि नहीं? कॉस्ट वाली रेट को कॉस्ट पे लगाना पड़ेगा, सेल वाली रेट को सेल्स पे लगाना पड़ेगा। Is that clear? ये अच्छे से समझ में आ गया कि नहीं? गुड। तो अब बच्चों कई बार क्वेश्चन में ऐसा नहीं होता, कई बार क्वेश्चन में अमाउंट कुछ गड़बड़ होता है। से जैसे ये वाली रेट है तो रेट को हमको कन्वर्ट करना भी आना चाहिए। रेट को क्या करना आना चाहिए? कन्वर्ट। से जैसे आपको जीपी रेट दे रखी हो 25% ऑन कॉस्ट, क्लियर है कि नहीं? तो बच्चों इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं। परसेंटेज हटाने के लिए क्या लिखोगे? 25 डिवाइड बाय 100 ऑन कॉस्ट, ये हो गया। बेटा जो बेस है वही पीछे जो लिखा है वही है, क्योंकि बेस का मतलब ही पीछे लिखते हैं हम। मतलब 100 रुपए आपकी कौन सी प्राइस हो गई? अब सोचो 100 रुपए आपकी कौन सी प्राइस हो गई? कॉस्ट प्राइस हो गई। तो इसको आप 25 तो है ही, अगर कॉस्ट प्राइस में मैं प्रॉफिट जोड़ दूं, कॉस्ट प्राइस में क्या जोड़ दूं, जोर से बोलो, प्रॉफिट जोड़ दूं, जोड़ सकते हैं कि नहीं? तो प्रॉफिट तो वो पच्चीस रुपए फिक्स है, वो तो चेंज होने नहीं, मैंने बोला जीपी का भी चेंज नहीं होता। अगर मैं जोड़ दूं तो सारे बच्चे बताओ फिर ये कौन सी वाली रेट लिखोगे, इनको कॉस्ट लिखोगे कि ऑन सेल बोलने लगोगे? ऑन सेल बोलने लगोगे। तो ये बन गया पच्चीस डिवाइड बाय एक सौ पच्चीस ऑन सेल्स, और इसको काट पीट दो तो ये आपका वन फिफ्थ ऑन सेल्स आ गया कि नहीं, बोलो। तो हम इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं। उल्टा दूसरा से क्वेश्चन में दे रखा ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स, क्या दे रखा ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स। अब बताओ इसको मैं कैसा लिख सकता हूं, आप आराम से लिख सकते हो इसको ट्वेंटी डिवाइड बाय, सारे बच्चे बताओ क्या, हंड्रेड ऑन सेल्स लिख सकते हो कि नहीं। अब बताओ ये जो सौ रुपए लिखा है, अब ये सौ रुपए क्या बन गया, ऑन सेल लिखा है तो ये सौ रुपए सेल कहलाना कि नहीं। अच्छा सेल में प्रॉफिट जुड़ा हुआ रहता है, क्या करना पड़ेगा मेरे को, प्लस या माइनस? माइनस। अगर इसको कॉस्ट बनाना है तो प्रॉफिट तो वही रहेगा, बस सौ रुपए में से मैं बीस रुपए हटा दूं तो ये क्या बन जाएगा, फटाफट बोलो ऑन कॉस्ट बन गया। बताओ मैं इसको ऑन कॉस्ट क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि सेल में से प्रॉफिट हटा दो तो क्या आ गई कॉस्ट, तो आपने नीचे बेस कॉस्ट को लिख दिया, तो ये क्या हो जाएगा, फटाफट बोलो twenty divide by eighty on cost. सारे बच्चे बताओ इसका मतलब क्या आ गया, वन फोर्थ ऑन कॉस्ट आ गया कि नहीं। तो बेटा ये रेट कन्वर्ट करना आना चाहिए, क्लियर है कि नहीं। अब रेट को कैसे भी कन्वर्ट कर सकते हो, कई बार ऐसा भी लिखा हो सकता है जैसे लिखा हुआ है कि वन फोर्थ ऑन कॉस्ट, इसको मेरे को कन्वर्ट करना है, तो यहां भी वही रूल है, ऊपर जो है वो जीपी है, एक रुपए क्या है और चार रुपए क्या है, कॉस्ट है। एक रुपए जीपी है और चार रुपए क्या है, जोर से बोलो, कॉस्ट है। तो सारे बच्चे बताओ एक रुपए तो एक रुपए ही रहेगा, चार रुपए में अगर मैं एक रुपए का प्रॉफिट जोड़ दूं तो बताओ ये क्या बन गया, ऑन सेल्स बन गया। तो ये आ गया वन फिफ्थ ऑन सेल, जो आप बोलते थे वन फोर्थ ऑन कॉस्ट, तो वन फिफ्थ ऑन सेल्स होता है। तो क्या ये आपको कन्वर्जन समझ में आया कि नहीं? तो से जैसे एग्जाम में लिखा हुआ आता है forty percent on cost, forty percent on cost, और आपसे बोलते हैं जरा इसको कन्वर्ट करो, तो इट इज वेरी इजी। क्या करोगे, forty divide by hundred on cost लिख देता हूं मैं इसको पहले तो, इसको मैं लिख सकता हूं two by five on cost, बोलो हाँ है ना। अगर ये two by five on cost है तो बताओ दो रुपए तो मेरा प्रॉफिट है, वो तो दो ही रहेगा। अच्छा कॉस्ट को सेल बनाने के लिए माइनस करूं कि प्लस करूं? कॉस्ट को सेल बनाने के लिए क्या करेंगे, प्लस, तो क्या हो जाएगा पांच रुपए में दो रुपए जुड़ जाएगा कि नहीं, तो ये हो गया ऑन क्या, फटाफट बोलो सेल्स, तो ये क्या आ गया, फटाफट बोलो two by seven on sales.
बात समझ में आ गई कि नहीं? तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, अगर मैं कॉस्ट से सेल पे जाऊंगा तो प्लस करूंगा और सेल से कॉस्ट पे आऊंगा तो माइनस कर दूंगा। करना कुछ नहीं है, बस ये जो ऊपर लिखा है वो प्लस या माइनस करना रहता है। समझ में आया कि नहीं? जब भी सेल से कॉस्ट पे जाओगे तो प्लस और कॉस्ट से सेल पे आओगे तो माइनस। तो सबसे पहले तो ये जीपी रेट कन्वर्जन आना बहुत जरूरी है। अगर जीपी रेट कन्वर्जन आ गया तो अपने आप ही बेटा आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। क्लियर है कि नहीं? बोलो, जीपी रेट सबको निकालना आ गया कि नहीं? एक और तरीका होता है, डायरेक्टली कर सकते हो। डायरेक्टली कर सकते हो मतलब डायरेक्टली मतलब कैलकुलेटर की हेल्प से भी कर सकते हो। कैलकुलेटर में एक एम यू का बटन होता है, उस एम यू को यूज करना अगर आ गया तो ये डायरेक्टली हो जाता है, फिर रेट की जरूरत ही नहीं होती। से जैसे मैं आपसे बोलूं, बताओ, यही मेरा क्वेश्चन है, देखो यही वाला क्वेश्चन है। मान लो आपको कॉस्ट दे दी एक लाख, कॉस्ट कितनी है, और जीपी रेट दे दूं, जीपी रेट दे दूं 25% की जगह ऑन कॉस्ट की जगह ऑन सेल दे दूं, 20% ऑन सेल। अब देखो आपको पता है आप आराम से कर सकते हो, 20% ऑन सेल है मतलब वन फिफ्थ ऑन सेल है तो वन फोर्थ ऑन कॉस्ट होगी, और वन फोर्थ ऑन कॉस्ट होगी तो एक लाख का वन फोर्थ करोगे तो पच्चीस हजार का प्रॉफिट आएगा कि नहीं? आपको पता है एक पच्चीस हजार का प्रॉफिट आने वाला है। बोलो हाँ है ना? रेट कन्वर्ट करना समझ में आया कि नहीं? भैया रेट क्यों कन्वर्ट करना है? क्योंकि यहां क्या दे रखा है, सेल, जबकि क्वेश्चन में अमाउंट किसमें गिवन है, कॉस्ट में। तो भैया रेट कन्वर्ट करना पड़ेगी क्योंकि कॉस्ट पर कॉस्ट वाली रेट लगाना है, सेल वाली रेट नहीं लगाना। प्रॉफिट आप सबको पता है पच्चीस हजार आएगा कि नहीं आएगा? बोलो हाँ या ना? ऑनलाइन वाले बच्चे क्लियर? तो इसको हम कैलकुलेटर की हेल्प से भी कर सकते हैं विदाउट कन्वर्जन। कैसे? कैलकुलेटर पर लिखो एक लाख रुपए, लिखो सारे बच्चे एक लाख लिख लिया। एम यू वाला बटन प्रेस करो, कैलकुलेटर पर जो एम यू वाला बटन प्रेस हो है कैलकुलेटर पर एम यू दबाओ, दबा दिया। अब लिखो टू जीरो, परसेंटेज वाला बटन दबा दो, तो देखो जरा पांच लाख हो गया, सॉरी एक लाख पच्चीस हजार आ गया होगा। इक्वल टू दबा दो, आगे पच्चीस हजार। क्या रेट कन्वर्ट करना पड़ा? नहीं, एम यू का बटन यूज कर लो, इससे भी काम हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? कोई डाउट? तो रेट कन्वर्ट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, जो दिया है उससे डायरेक्ट निकाल लो, without rate conversion direct answer आ जाता है। अभी मैं क्यों सिखा रहा हूं, क्योंकि कई बार फ्रैक्शंस आते हैं और फ्रैक्शंस में आपको रेट जो है आप क्या कर लेते हो, उसको राउंड ऑफ कर लेते हो, तो गड़बड़ हो जाता है मामला। कैलकुलेटर से करो, कभी गड़बड़ नहीं होगा, या फ्रैक्शन यूज करो वन फोर्थ वन फिफ्थ, तो भी कभी दिक्कत नहीं होगी। परसेंटेज कभी यूज मत करो। क्लियर है कि नहीं?
तो एक तरीका ये भी हो गया। इसका उल्टा, मान लो क्वेश्चन ऐसा है जिसमें आपको दे रखी सेल्स, क्या दे रखी फटाफट बोलो, सेल्स, सेल दे रखी से एक लाख पच्चीस हजार, और जीपी रेट किस पे दे रखी है, कॉस्ट पे दे रखी हो, दे रखी है twenty five percent on cost. अब बताओ फिर से, क्या डायरेक्ट रेट अप्लाई हो पाएगी क्या? नहीं। आपको पता है वन फोर्थ ऑन कॉस्ट है तो वन फिफ्थ ऑन सेल हो जाएगा, एक लाख पच्चीस हजार का वन फिफ्थ करेंगे पच्चीस हजार का प्रॉफिट आ जाएगा, आएगा कि नहीं? इसको एमयू की हेल्प से करते हैं। किसकी हेल्प से? एमयू। तो लिखो कैलकुलेटर पर एक लाख पच्चीस हजार। अब ध्यान रखना ये कौन सी प्राइस है, सेल प्राइस। लिख लिया, लिखो कैलकुलेटर, एमयू वाला बटन प्रेस करो, कर दिया एमयू का बटन प्रेस, ट्वेंटी फाइव लिखो, लिख दिया ट्वेंटी फाइव। एक हम साथ साथ है वाला बटन होगा, प्लस और माइनस वाला बटन होगा, जिसमें प्लस भी बना होगा और माइनस भी बना होगा, एक साथ ही बने रहते हैं दोनों, वो दबा दो तो माइनस ट्वेंटी फाइव लिख गया होगा। अब आप बोलोगे सर माइनस ट्वेंटी फाइव क्यों किया? क्योंकि सेल में से प्रॉफिट हटाना है, हटाने के लिए माइनस माइनस पच्चीस परसेंट करना है। क्लियर है कि नहीं? तब तो कॉस्ट आएगी। तो लिख दिया, उसके बाद परसेंटेज दबा दो और इक्वल टू दबा दो, अपने आप आ जाएगा आंसर, माइनस पच्चीस हजार कर दो तो जीपी आ गया होगा आपका माइनस पच्चीस हजार। आ रहा है कि नहीं? काम खत्म। तो ये तरीका अपना लो, ऐसे भी निकाल सकते हो। समझ में आया कि नहीं? बिना दिमाग लगाए ये तरीका भी है, आपके पास कैलकुलेटर है ही, आप एमयू का बटन यूज करो और एमयू का बटन यूज करके इनको फाइंड आउट कर सकते हो। समझ में आया कि नहीं? तो I hope सबको जीपी रेट तो समझ में आ गई कि नहीं? क्लियर? अब जीपी समझ में आ गया तो अब हम सीख लेते हैं इसका कैलकुलेशंस करना और जनरल एंट्री करना। क्या सीख लेते हैं फटाफट बोलो, कैलकुलेशन और जे। अब कैलकुलेशन और जेई कैसे डालेंगे वो और समझ लेते हैं तो हमारा काम हो जाएगा बच्चों। क्लियर? तो चलो अपनी कॉपी पे लिखो फटाफट फटाफट कुछ चीजें। अब देखो जरा, यहां ध्यान से देखना ताकि पॉइंट आपको समझ में आए। ये हेड ऑफिस है, कौन है बेटा? Head office. हेड ऑफिस ने एक गुड्स खरीदा एक लाख रुपए का, उसने इसको सेल कर दिया किसको? फटाफट बोलो, ब्रांच को। ब्रांच को भेज दिया। तो ब्रांच को जब वो भेज रहा है तो कॉस्ट प्राइस नहीं ले रहा, वो कौन सी प्राइस ले रहा है, फटाफट बोलो। इनवाइस प्राइस ले रहा है। कौन सी प्राइस ले रहा है? इनवाइस प्राइस। और बोल रहा है मैंने एक पच्चीस का गुड्स भेजा है, जबकि एक्चुअल में उस गुड्स की कॉस्ट है कितनी, फटाफट बोलो, एक लाख। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये इनवाइस प्राइस ध्यान से सुनना, ये हमको यहां लफड़ा है। इनवाइस प्राइस एचओ के लिए सेल्स है, एचओ के लिए क्या है? सेल्स है। बट ब्रांच इसको क्या अज्यूम करेगी? ब्रांच के लिए कॉस्ट है। मतलब percentage on invoice price branch के लिए कॉस्ट है और percentage on invoice price HO के लिए सेल है। मतलब जो चीज ब्रांच के लिए कॉस्ट है वो एचओ के लिए क्या मानी जाएगी, फटाफट बोलो, सेल्स मानी जाएगी। आपको जीपी रेट ब्रांच के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं निकालना है। जीपी रेट हमेशा किसके पॉइंट ऑफ व्यू से निकालोगे? एचओ। ब्रांच अपनी बुक्स में इसको कौन सी प्राइस पर रिकॉर्ड कर लेगा, फटाफट बोलो, एक लाख पच्चीस हजार। ब्रांच इसको एक लाख पच्चीस हजार पे लिखेगा और एक लाख पच्चीस हजार को क्या मान लेगा, फटाफट बोलो, कॉस्ट। लेकिन एक्चुअल में वो कॉस्ट नहीं है, एक्चुअल में वो क्या है, फटाफट बोलो, इनवाइस प्राइस है। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो अब जरा एचओ की बुक सोचो, एचओ की ट्रेडिंग को सोचो, एचओ के ट्रेडिंग में क्या लफड़ा हो रहा होगा, जरा एचओ के ट्रेडिंग को सोचो तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। एचओ ने क्या किया बताओ? एचओ ने यहां लिखा होगा टू परचेज, पहले तो गुड्स खरीदा होगा, कितने रुपए का? एक लाख का। और किसको भेज दिया है? By goods send to branch, branch को भेज दिया कितने में? एक लाख पच्चीस हजार में। और क्या उसने अपने यहां प्रॉफिट बुक कर लिया होगा पच्चीस हजार का? बोलो। बिल्कुल सर, उसने अपनी बुक्स में पच्चीस हजार का प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, ग्रॉस प्रॉफिट बुक करके बैठ गया होगा भाई, वो तो बैठ गया होगा कि नहीं? जीपी पच्चीस हजार का जीपी बुक करके बैठ गया, बोला प्रॉफिट हो गया। लेकिन सोचो क्या एक्चुअल में ये प्रॉफिट हुआ? ब्रांच और एचओ है तो एक ही आदमी, लीगली तो एक ही है, अकाउंटिंग वाले अलग अलग कर रहे हैं। <clears throat> ब्रांच ने क्या किया? ब्रांच का ट्रेडिंग सोचो, ब्रांच का ट्रेडिंग अकाउंट अगर सोचो तो ब्रांच ने क्या किया है बताओ, आपको समझ में आ जाएगा। ब्रांच ने क्या कर रखा है, यहां परचेज लिखेगी वो, क्या लिखेगी? गुड्स रिसीव फ्रॉम एचओ, कितने रुपए, फटाफट बोलो, एक लाख पच्चीस हजार पे रिकॉर्डिंग कर लिया। और मान लो ये गुड्स अभी बिका नहीं है तो ब्रांच के कहां पर आ जाएगा? बिका नहीं है तो ये कहां आ जाएगा, जोर से बोलो, क्लोजिंग स्टॉक में आ जाएगा। एक पच्चीस क्लोजिंग स्टॉक में भी दिख रहा है। और ब्रांच ने अपना टैली कर लिया अकाउंट। अब मेरे बताओ बच्चों, ब्रांच में कोई गड़बड़ है?
ब्रांच में कुछ गड़बड़ है क्या? नहीं, ब्रांच की अकाउंटिंग देखो तो ब्रांच ने तो सब कुछ सही कर रखा है, ब्रांच को कोई मतलब ही नहीं है, ब्रांच ने कोई प्रॉफिट बुक नहीं कर रखा। प्रॉफिट किसने बुक कर रखा है? एचओ ने, जबकि ये गुड्स बिका ही नहीं है। तो at the time of consolidation, जब आप कंसोलिडेशन करोगे, ब्रांच के बुक्स को अपनी बुक्स में इनबिल्ट करोगे, तो आपको दो काम करना पड़ेंगे। ध्यान रखना, कब? जब आप क्या करोगे, कंसोलिडेशन करोगे, तो दो काम करना पड़ेंगे। क्या करना पड़ेगा सोचो। एक, ये जो गुड्स है बताओ ये इनवाइस प्राइस पर है कि नहीं, बोलो। और दूसरा ये प्रॉफिट जो है वो कैंसिल करना पड़ेगा, करना पड़ेगा कि नहीं? तो एचओ अपनी बुक्स में से प्रॉफिट को कैंसिल करेगा। इस प्रॉफिट को बोलते हैं अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। कौन सा प्रॉफिट बोलते हैं फटाफट बोलो? अनरियलाइज्ड प्रॉफिट। इसको कैंसिल करना पड़ेगा। अब कैंसिल कहां से करेगा एचओ बताओ जरा, कहां से करेगा? कहां लिखा है प्रॉफिट? पी एंड एल में चला गया ना, तो कैंसिल कहां से होगा? पी एंड एल से। क्या कर दूं बताओ, अगर मैं लिख दूं यहां पर टू स्टॉक रिजर्व, सारे बच्चे बताओ पच्चीस हजार से, तो क्या ये कैंसिल हो जाएगा बोलो? तो जना एंट्री क्या हो जाएगी बताओ? पी एंड एल अकाउंट को क्या कर दिया आपने, फटाफट बोलो, डेबिट कर दिया। और टू क्या लिख देंगे फटाफट बोलो, स्टॉक रिजर्व अकाउंट, कितने से जोर से बोलो, पच्चीस हजार से। तो ये अकाउंटिंग एंट्री किसके बुक्स में होगी, जल्दी से जल्दी बताओ। क्या ब्रांच की बुक्स में कोई एंट्री होगी? क्या ब्रांच की बुक्स में इसकी कोई एंट्री नहीं होगी। किसकी बुक्स में एंट्री होगी? हेड ऑफिस की बुक्स में इसकी एंट्री होगी। क्लियर है कि नहीं? ये एंट्री डाल दी तो बताओ जीपी कैंसिल हो गया कि नहीं? क्योंकि एक्चुअल में कोई प्रॉफिट था ही नहीं। समझ में आ रहा कि नहीं? तो ये कहलाती है एक एडजस्टमेंट एंट्रीज। कौन सी एंट्री फटाफट बोलो? एडजस्टमेंट एंट्री क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि एडजस्टमेंट एंट्री जैसा ही इसका होगा। अब एडजस्टमेंट एंट्री क्या होती है? जो इस साल पास हुई है नेक्स्ट ईयर में जाके रिवर्स हो जाती हैं। वो एंट्रियां जो इस साल पास की नेक्स्ट ईयर में जाके क्या हो जाए, जोर से बोलो, रिवर्स हो जाए, उनको बोलते हैं एडजस्टमेंट एंट्री। जैसे क्लोजिंग स्टॉक और ओपनिंग स्टॉक की एंट्री, इस साल जो एंट्री डालते हैं क्लोजिंग स्टॉक की क्रेडिट में लिखते हैं, नेक्स्ट ईयर की ट्रेडिंग में ओपनिंग में आ जाता है कि नहीं? इधर क्रेडिट होता है, नेक्स्ट ईयर में डेबिट हो जाता है, कैंसिल हो जाता है कि नहीं? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, प्रीपेड एक्सपेंसेस, ये सब एंट्रियां कौन सी हैं? एडजस्टमेंट एंट्रीज कहलाती हैं। तो एचओ का अपनी बुक्स में एक एडजस्टमेंट एंट्री डाल के इस प्रॉफिट को कैंसिल करना पड़ता है। अब सोचो क्या होगा नेक्स्ट ईयर में। अब नेक्स्ट ईयर का सोचो सारे बच्चे, ब्रांच की बुक्स में बताओ, ब्रांच की बुक्स में क्या होगा नेक्स्ट ईयर में। वापस से मैं ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूं, ब्रांच की बुक्स में वापस से मैं ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूं। बताओ पिछले साल का क्लोजिंग इस साल का क्या बन जाएगा बोलो? ओपनिंग स्टॉक आ जाएगा यहां पर। कितने का आएगा? एक पच्चीस का आएगा। और मान लो ब्रांच ने इसको सेल कर दिया, बाय सेल्स, थर्ड पार्टी को बेच दिया, नेक्स्ट ईयर में बिक गया, बिक सकता है कि नहीं? और कितने में बेच दिया? से एक लाख चालीस हजार में बेच दिया। तो क्या आ गया यहां पर? प्रॉफिट बुक कर लिया उसने, तो कितने का फटाफट बोलो? पंद्रह हजार।
बोलो। वो कर लिया पंद्रह हजार का प्रॉफिट। अरे हाँ है ना। अच्छा, एचओ की बुक्स में सोचो अब नेक्स्ट ईयर में क्या होगा। सारे बच्चे बताओ ट्रेडिंग में कुछ होगा क्या? नहीं, ना तो उसने गुड्स खरीदा है ना ही बेचा है। बोलो ट्रेडिंग में कुछ नहीं होगा। लेकिन सोचो पी एंड एल में। अब मेरे बच्चों ये बताओ, क्या ये प्रॉफिट पच्चीस हजार का एक्चुअल में रियलाइज हो चुका है? हाँ, कैसे रियलाइज हो गया? लाख रुपए का गुड्स एक चालीस में बिका है तो बताओ प्रॉफिट कितना है? एक गुड्स कितने का खरीदा था एचओ ने, देखो जरा, और आउटसाइडर को कितने में बिक गया है? एक चालीस में। तो कितने का प्रॉफिट बुक होना चाहिए? चालीस हजार का। चालीस हजार में से बुक कितना हो गया? पंद्रह तो ब्रांच ने लिख लिया, अभी कितना और बुक कर लूं बोलो? पच्चीस। आप पच्चीस हजार का बुक कैसे करें? तो ये जो एंट्री डाली थी, इस एंट्री को नेक्स्ट ईयर में क्या कर दूं फटाफट बोलो? रिवर्स कर दूंगा। किसकी बुक्स में? जहां एंट्री हुई थी, कहां हुई थी? जोर से बोलो, एचओ की बुक्स में। तो प्रॉफिट अपने आप बुक हो जाएगा। मतलब क्या एंट्री हो जाएगी नेक्स्ट ईयर में? सारे बच्चे बताओ, stock reserve account debit to P and L account. कितने रुपए से? जोर से बोलो, पच्चीस। जैसे ही ये वाली एंट्री डालूंगा तो सारे बच्चे बताओ ये स्टॉक रिजर्व यहां पर क्रेडिट साइड में आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं? पी एंड एल अकाउंट क्या हो रहा है देखो जरा, P and L account credit हो रहा है कि नहीं? तो क्रेडिट साइड में आ जाएगा बाय स्टॉक रिजर्व। कितने रुपए का? जोर से बोलो, पच्चीस हजार। जब ये रियलाइज हो जाएगा, हम मानते हैं जनरली बिक गया होगा गुड्स, तो एंट्री डालनी है। समझ में आ रहा कि नहीं? ईयर एंड ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया रहेगा। अब ये एंट्री पिछले साल हो चुकी थी, तो ये हमेशा ट्रायल बैलेंस के अंदर होगा। ट्रायल बैलेंस के अंदर जो है that means वो ओपनिंग स्टॉक रिजर्व है, इसको कैंसिल करना पड़ेगा। और ट्रायल बैलेंस के बाहर जो होगा वो आपको बनाना पड़ेगा। समझ में आ रहा कि नहीं? तो आपको दोनों एंट्री डालना पड़ेंगी, ओपनिंग को कैंसिल करने वाला और क्लोजिंग को बनाने वाला। समझ में आएंगे नहीं? तो एंट्री एक नहीं होगी, कितनी होंगी? जोर से बोलो, दो होंगी। तो stock reserve account debit to P and L. जैसे ही एंट्री डालेंगे तो बताओ एचओ का नेट प्रॉफिट कितने से बढ़ जाएगा? बोलो, पच्चीस हजार से नेट प्रॉफिट बढ़ जाएगा। बढ़ जाएगा कि नहीं? तो अब देखो पूरा चालीस हजार का प्रॉफिट बुक हो गया, पच्चीस का एचओ में बुक हो गया, पंद्रह का ब्रांच में बुक हो गया, टोटल चालीस हजार का प्रॉफिट बुक हो गया कि नहीं? और कंसोलिडेशन जब करोगे तो ये पंद्रह का प्रॉफिट भी एचओ में आ जाएगा, तो अल्टीमेटली चालीस का प्रॉफिट एचओ ने कमा लिया, काम खत्म हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना, ओपनिंग स्टॉक रिजर्व हमेशा ट्रायल बैलेंस के बाहर होगा कि अंदर होगा?
अंदर होगा और क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व बाहर होगा, बिल्कुल क्लोजिंग स्टॉक के जैसा आपको उसको कैलकुलेट करना पड़ेगा। क्लियर है कि नहीं? तो जो ट्रायल बैलेंस के अंदर है वो कौन सा स्टॉक रिजर्व होगा? ओपनिंग। और जो ट्रायल बैलेंस के बाहर है वो कौन सा होगा? क्लोजिंग। आपको दोनों एंट्री डालना आना चाहिए। तो ओपनिंग स्टॉक रिजर्व क्रेडिट हो जाएगा, क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व डेबिट हो जाएगा, तो प्रॉफिट अपने आप ही बुक हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? लेकिन ये एडजस्टमेंट बताओ किसकी बुक्स में होंगे? ये दोनों एडजस्टमेंट स्टॉक रिजर्व के एडजस्टमेंट किसकी बुक्स में होंगे? ब्रांच की बुक्स में नहीं, किसकी बुक्स में? एचओ की बुक्स में। ब्रांच की बुक्स में इसका कोई इंपैक्ट नहीं आता। अब इसका कैलकुलेशंस कैसे करेंगे, अकाउंटिंग कैसे करेंगे? तो बेटा मैं आपको दे रहा हूं यहां पर एक ट्रायल बैलेंस एग्जाम्पल ले रहा हूं समझाने के लिए, तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कैसे कैलकुलेशंस करना है, कैसे निकालना है। क्लियर? हेलो, तो मैं यहां बना रहा हूं एचओ की बुक्स और ब्रांच की बुक्स। से उठा लाता हूं फॉर्मेट, कहां खींचूंगा मैं? चलो देखो यहां दे रहे हैं ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया है स्टॉक रिजर्व। बताओ ट्रायल बैलेंस के अंदर जो स्टॉक रिजर्व दिया है वो कौन सा होगा? बोलो। कितना दिया है? ट्वेंटी थाउजेंड। ये आपको कभी भी निकालने की जरूरत नहीं है। ब्रांच में होगा क्या? नहीं। दूसरा दिया है goods sent to branch rupees eight lakh, goods receive from HO seven lakh. Okay, नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन है, पहला पैटर्न दिया हुआ है goods sent to branch at forty percent on cost.
जो भी गुड्स भेजा गया है वो 40% ऑन कॉस्ट पे भेजा गया है। किसको? ब्रांच को। दूसरा दिया है क्लोजिंग स्टॉक एचओ का आपको दिया है टू लाख और ब्रांच का दिया है सेवेंटी थाउजेंड। ब्रांच के यहाँ सेवेंटी थाउजेंड का क्लोजिंग स्टॉक पड़ा है। Pass adjustment entry of stock reserve, आपको स्टॉक रिजर्व की एडजस्टमेंट एंट्री डालना है। अब सारे बच्चे जल्दी से बताओ मेरे को, पहले तो ओपनिंग स्टॉक रिजर्व का क्या करोगे जल्दी से बताओ। अच्छा, एंट्री किसकी बुक्स में होंगी पहले तो ये बताओ, ब्रांच की बुक्स में कि एचओ की बुक्स में? एचओ की बुक्स में। तो हम किसकी बुक्स में बनाएंगे? एचओ का प्रॉफिट एंड लॉस। एचओ के पी एंड एल में होंगी कि नहीं? एचओ का पी एंड एल में बना देता हूं। बताओ सबसे पहला काम क्या करोगे? ये जो स्टॉक रिजर्व आ रहा है ट्रायल बैलेंस का, बताओ जरा ये ट्रायल बैलेंस के अंदर जो आ रहा है बीस हजार, इसका क्या करोगे? इसको उठा के तो सीधा कहां भेज दोगे? पी एंड एल में भेज दोगे। किस साइड, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? Credit side. यहां लिख दोगे बाय स्टॉक रिजर्व, कितना? बीस हजार। आ गया कि नहीं? जना एंट्री क्या डाल दी? अगर मैं इसकी जना एंट्री पूछूं बच्चों आपसे तो एंट्री क्या डाल दी बताओ? Very good, stock reserve account debit to P and L. कितने रुपए से बोलो? ये कौन सा वाला स्टॉक रिजर्व है, ओपनिंग या closing? Opening, opening adjustment entry. समझ में आ गया? कैंसिल कर दिया। क्लोजिंग का क्लोजिंग निकालना पड़ेगा, तो क्लोजिंग के लिए क्या बनाएंगे? वर्किंग नोट, और लिखेंगे calculation of closing stock reserve, ये निकालना पड़ेगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो क्लोजिंग किस पे निकलेगा? क्लोजिंग किस पे निकलेगा बताओ? एचओ के स्टॉक पे निकलेगा कि ब्रांच के स्टॉक पे निकलेगा? बताओ इनमें से कौन सी चीज इनवाइस प्राइस है? बोलो, इनवाइस प्राइस किसकी कॉस्ट होती है, एचओ की कि ब्रांच की? ब्रांच की। तो ये इनवाइस प्राइस है। क्लियर है कि नहीं बोलो? तो निकलेगा किस पर? निकलेगा क्लोजिंग स्टॉक ऑफ ब्रांच पर। बताओ कितने रुपए का दे रखा? सेवेंटी थाउजेंड। और ये कौन सी प्राइस है?
इनवाइस। क्लियर है कि नहीं? और साथ ही साथ गुड्स इन ट्रांजिट, अगर कोई गुड्स गुड्स इन ट्रांजिट है तो उस पर भी निकलेगा। क्यों? क्योंकि एचओ ने उसका भी प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, कर लिया होगा कि नहीं? क्योंकि एचओ तो जब गुड्स भेजता है तभी बुक कर लेता है कि नहीं, तो इस पर भी निकलेगा। अब इस पे कैसे निकालोगे? सारे बच्चे जल्दी से बताओ, इस पे कैसे निकालोगे? तो गुड्स इन ट्रांजिट चाहिए आपको। सारे बच्चे बताओ, आठ लाख का गुड्स भेजा था, सात लाख का मिला है, मतलब कितने रुपए का गुड्स अभी इन ट्रांजिट है? बोलो, एक लाख का गुड्स अभी इन ट्रांजिट है। ये एक लाख रुपए भी कौन सी प्राइस है? बोलो, ये दोनों इनवाइस प्राइस है, इन पर निकलेगा। और सारे बच्चे बताओ आपको जीपी रेट किस पर दे, बताओ जीपी रेट किस पर दे रखी है? बोलो फोर्टी परसेंट ऑन क्या दे रखी, जोर से बोलो, कॉस्ट दे रखी। अब मेरा क्वेश्चन ये है, क्या ये रेट डायरेक्टली लगेगी? नहीं, ये रेट कॉस्ट पे दे रखी है, जबकि लगाना किस पर है? जोर से बोलो, इनवाइस प्राइस पे लगाना है। तो रेट को कन्वर्ट करना पड़ेगा कि नहीं? कैसे कन्वर्ट करोगे रेट को? मैंने बोला था परसेंटेज के पीछे जो लिखा है वो सौ रुपए है, बोलो। तो अब सौ रुपए कौन सी प्राइस है? कॉस्ट। आपको इनवाइस प्राइस बनाना है, कैसे बनेगा? चालीस में सौ रुपए जोड़ दोगे कि नहीं? तो ये क्या बन गया? ऑन इनवाइस प्राइस या सेल्स प्राइस बन गया कि नहीं? तो सारे बच्चे बताओ ये क्या हो जाएगा? Two by seven on invoice price. मैंने आपसे बोला था फ्रैक्शन में बनाया करो, परसेंटेज में नहीं। क्लियर है कि नहीं? तो बस बेटा अब निकाल लो स्टॉक रिजर्व, कितना आ जाएगा जल्दी जल्दी बताओ। एक लाख सत्तर हजार पर क्या कर दोगे? बोलो टू बाय सेवन कर दो, एक लाख सत्तर हजार का टू बाय सेवन कितना आ जाएगा? जोर से बोलो। Forty eight thousand seventy one. आ गया, आ गया कि नहीं? बस काम खत्म। इसकी जनरल एंट्री कौन बताएगा? इसकी जनरल एंट्री क्या होगी? बोलो। ये आपका क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व आ गया, इसकी जनरल एंट्री क्या होगी? बोलो। ये कैंसिल करना है तो पी एंड एल को डेबिट कर देंगे टू स्टॉक रिजर्व, कितने से? Forty eight thousand five hundred seventy one से, forty eight thousand five hundred seventy one से। इसको बोलोगे क्लोजिंग एडजस्टमेंट एंट्री। और ये किसकी बुक्स में होगी? एचओ की बुक्स में। एचओ अपनी बुक्स में डेबिट साइड में भी लिखेगा, क्या लिखेगा? टू स्टॉक रिजर्व, कितना? Forty eight thousand five hundred seventy one. काम खत्म। समझ में आया कि नहीं? तो ये हो गई एडजस्टमेंट एंट्रीज। तो बताओ बेटा कैलकुलेशन किस पर होगा? दो चीजों पर होगा। कौन कौन सी दो चीजों पे कैलकुलेशन होगा? फटाफट फटाफट जल्दी बताओ, कौन कौन सी दो चीजों पे कैलकुलेशन होगा? बोलो।
एक तो क्लोजिंग स्टॉक ऑफ ब्रांच और दूसरा गुड्स इन ट्रांजिट। और रेट हमेशा कौन सी वाली यूज करोगे? ऑन इनवॉइस प्राइस। कभी भी रेट कॉस्ट वाली यूज मत करना। और हमेशा एग्जाम में रेट कॉस्ट पे ही गिवन होगी, तो आप उसको कन्वर्ट करके पहले इनवॉइस प्राइस वाली रेट बनाओगे, उसके बाद रेट को अप्लाई करोगे दो चीजों पर, किस किस पर? एक तो क्लोजिंग स्टॉक पर और दूसरा गुड्स इन ट्रांजिट। भूल मत जाना, गुड्स इन ट्रांजिट पर भी स्टॉक रिजर्व निकालना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो गुड्स की अकाउंटिंग भी एचओ कर चुका होगा और एचओ कर चुका है तो उसका प्रॉफिट बुक हो चुका है, तो वो कैंसिल करना पड़ेगा। क्लियर? हाँ या ना? गुड। तो इस तरीके से बेटा आपको निकालना पड़ेंगे। ये थे हमारे क्या कैलकुलेशन किसका? स्टॉक रिजर्व का। तो बताओ यहां तक अच्छे से क्लियर हो गया कि नहीं? लास्ट एडजस्टमेंट आता है इंटर ब्रांच ट्रांजैक्शन। टोटल मिला के कितने एडजस्टमेंट मैंने आपसे बोला था पढ़ने के? आठ। और ये लास्ट एडजस्टमेंट है। अगर ये लास्ट आपको समझ में आ गए आठों के आठ तो काम खत्म हो जाएगा। फिर फिर ब्रांच में कोई दिक्कत नहीं है, और इनमें से एक भी कमजोर रहा तो ब्रांच में दिक्कत है। चलो रिवाइज करते हैं फटाफट फटाफट, जितना पढ़ा है सब लोग रिवाइज करेंगे। सबसे पहली चीज ब्रांच को रिवाइज करने के लिए, सबसे पहली चीज सारे बच्चे बताओ, हमने सबसे पहली चीज पढ़ी थी कि goods send to branch HO के लिए क्या है? सेल, और goods receive from HO branch के लिए क्या है? परचेज। ब्रांच के लिए एचओ कैपिटल अकाउंट है और एचओ के लिए ब्रांच एक तरह का इन्वेस्टमेंट है। ये हमने दो बातें डिस्कस की थी। उसके बाद सारे बच्चे बताओ, फिर मैंने आपको स्पेशल कुछ ट्रांजेक्शन्स बताए थे। स्पेशल ट्रांजेक्शन में सबसे पहला ट्रांजेक्शन मैंने आपको लिखवाया था कौन सा? फिक्स असेट रजिस्टर कौन मेंटेन कर रहा है, तो ब्रांच की बुक्स में इसका नाम नहीं लिखना है, फिक्स असेट का नाम नहीं आना चाहिए। अब एचओ ने फिक्स असेट खरीदी, कोई दिक्कत नहीं है, एचओ अपनी बुक्स में नॉर्मल एंट्री डाल देगा, fix asset account debit to cash. लेकिन अगर ब्रांच ने फिक्स असेट कर रही है, दिक्कत है, क्योंकि फिक्स असेट अकाउंट ओपन नहीं हो सकता, तो एंट्री क्या डालेंगे? HO account debit to cash. Branch जब डेप्रीसिएशन लगाएगा तो एंट्री डालेगा depreciation account debit to HO. समझ में आ रहा है कि नहीं? मतलब वो सारे काम एचओ अकाउंट के थ्रू करेगा। दूसरी चीज पड़ी थी आपने एक्सपेंसेस। मैंने बोला था कॉमन एक्सपेंसेस अगर ब्रांच बियर कर रही है तो ब्रांच को अपनी बुक्स में एक्सपेंसेस को डेबिट करना पड़ेगा। क्रेडिट किसको करेंगे? पेमेंट तो एचओ कर चुका है, तो पेमेंट किसको कर देंगे? टू एचओ को, कैश को नहीं लिखना है। हाँ, ब्रांच की बुक्स की बात कर रहा हूं मैं, क्लियर है कि नहीं? हमको एचओ से मतलब ही नहीं, हमको पूरा कंसंट्रेशन ब्रांच पर रखना है। नाम क्या है? ब्रांच अकाउंटिंग, एचओ अकाउंटिंग थोड़ी ना है। क्लियर है कि नहीं? हाँ। तीसरी चीज मैंने आपसे डिस्कस की थी कौन सी? गुड्स इन ट्रांजिट और कैश इन ट्रांजिट की। मैंने बोला था देखो भैया goods in transit cash in transit किसी की भी बुक्स में लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, बट ज्यादा बेटर रहेगा किसकी बुक्स में लिखें? एचओ की बुक्स में।
अगर एचओ की बुक्स नहीं पूछी तो ब्रांच की बुक्स में लिख के आए, लेकिन एडजस्टमेंट जरूर करके आएंगे। क्लियर है कि नहीं? इसके बाद मैंने आपसे बोला था क्वेश्चन जैसा बोले वैसा, जनरल एंट्री आप सबको याद है, goods in transit account debit, cash in transit account debit, दोनों असेट हैं, दोनों को डेबिट कर देंगे। और टू अगर ब्रांच की बुक्स है तो एचओ, और एचओ की बुक्स है टू ब्रांच, एक दूसरे के नाम लिख देंगे, काम खत्म हो जाएगा। लेकिन एंट्री किसी एक की बुक्स में होगी, दोनों की बुक्स में एंट्रियां नहीं होगी। इसके बाद सारे बच्चे बताओ तीसरा एडजस्टमेंट कौन सा पड़ा था? थर्ड एडजस्टमेंट एबनॉर्मल लॉस पड़ा। फोर्थ ही बात कर रहा हूं, फोर्थ एबनॉर्मल लॉस था। मैंने बोला था नॉर्मल लॉस की अकाउंटिंग तो ब्रांच की बुक्स में ही करना है। नॉर्मल लॉस की एंट्री क्या होगी? Normal loss account debit to purchase या टू ट्रेडिंग, समझ में आ रहा कि नहीं? और नॉर्मल लॉस कहाँ चला जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस में। तो एंट्री क्या हो जाएगी? जोर से बोलो, profit and loss account debit to normal loss. कोई काम खत्म, इसका कोई इंश्योरेंस तो मिलता नहीं है। एबनॉर्मल लॉस अगर ब्रांच में हुआ तो ब्रांच ही बियर करे, एंट्री डालेंगे abnormal loss account debit to purchase या ट्रेडिंग, और एबनॉर्मल लॉस कहाँ चला जाएगा फटाफट बोलो, पी एंड एल में, इंश्योरेंस क्लेम काट के, तो एंट्री हो जाएगी P and L account debit to abnormal loss. लेकिन क्या हो अगर क्वेश्चन में ये लिखा है कि ब्रांच का एबनॉर्मल लॉस एचओ बियर करेगा, ब्रांच का एबनॉर्मल लॉस कौन बियर करेगा? एचओ। तो पहली एंट्री तो यही होगी, abnormal loss account debit to trading या परचेज, करोगे कि नहीं? दूसरी entry P and L account की जगह किसको डेबिट कर दोगे? एचओ को। तो एंट्री क्या हो जाएगी? HO account debit to abnormal loss. Clear है कि नहीं? अब एचओ को इसको अपनी बुक्स में बुक भी करना पड़ेगा, तो एचओ अपनी बुक्स में क्या लिखेगा? Abnormal loss account debit to branch, और फिर ये एबनॉर्मल लॉस एचओ के पी एंड एल में चला जाएगा, तो एंट्री हो जाएगी P and L account debit to abnormal loss, काम खत्म हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? इन ट्रांजिट वाला, इन ट्रांजिट वाले लॉस की अकाउंटिंग ब्रांच में होगी ही नहीं। इन ट्रांजिट वाला लॉस हमेशा ही कौन बियर करेगा? एचओ। और एचओ बियर करेगा तो एंट्री एचओ को डालना है, abnormal loss account debit to branch लिखेगा और फिर एबनॉर्मल लॉस को अपने पी एंड एल में भेज देगा। क्या ये बात समझ में आ गई थी? इसके बाद तीसरे, चौथा, चार, चौथे के बाद पांचवा एडजस्टमेंट हमने पढ़ा था, goods directly return to HO by branch debtor. Branch के डेटर ने गुड्स डायरेक्टली रिटर्न कर दिया, तो मैंने बोला था ये दो ट्रांजेक्शन, एक सेल्स रिटर्न और एक गुड्स रिटर्न का। तो सेल्स रिटर्न की एंट्री तो सबको आती है, ब्रांच की बुक्स में हो जाएगी sales return account debit to debtor. Goods return की एंट्री भी डालना पड़ेगी उसको, तो गुड्स रिटर्न की एंट्री क्या डालेंगे? जोर से बोलो, HO account debit to goods sent, goods receive from HO account, entry को रिवर्स कर देंगे। वहां एंट्री क्या होगी फटाफट बोलो, वहां एंट्री हो जाएगी goods sent to branch account debit to branch account. तो ये तीन अकाउंटिंग एंट्रीज डालेंगे तब जाके सारा एडजस्टमेंट कैंसिल होगा। फिर मैंने बोला था ब्रांच के क्रेडिटर को डायरेक्टली एचओ ने पेमेंट कर दिया, तो एचओ अपनी बुक्स में तो यही डालेगा, पैसा ब्रांच को दिया है, एंट्री डाल देगा branch account debit to cash, यहाँ एंट्री हो जाएगी creditor account debit to HO, काम खत्म हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं?
इसके बाद आ गए थे हम नेक्स्ट एडजस्टमेंट पर, किस पर फटाफट बोलो, स्टॉक रिजर्व। स्टॉक रिजर्व की अकाउंटिंग किसकी बुक्स में करना है, हमेशा याद रखो किसकी बुक्स में, एचओ की बुक्स में। स्टॉक रिजर्व मतलब कैंसिल करना है प्रॉफिट। क्यों कैंसिल करना है? क्योंकि भैया एचओ ने जबरदस्ती बुक कर रखा है। तो क्या एंट्री होगी स्टॉक रिजर्व को कैंसिल करने की, सारे बच्चे जल्दी से बता दो। स्टॉक रिजर्व को हम क्रेडिट करेंगे और पी एंड एल को क्या कर देंगे, डेबिट। तो एंट्री होगी P and L account debit to stock reserve. और पिछले साल का जो पड़ा है एंट्री रिवर्स कर देंगे उसकी, stock reserve account debit to P and L. क्या ये बात समझ में? और पिछले साल का है ही नहीं कुछ, तो कुछ करने की जरूरत नहीं। कैलकुलेशन किस पे करोगे? कैलकुलेशन हमेशा किस पे करना है सारे बच्चे बताओ, ब्रांच के स्टॉक पर और गुड्स इन ट्रांजिट पर। जीपी रेट कौन सी लगाओगे? हमेशा एट इनवाइस प्राइस वाली, कभी भी कौन सी रेट नहीं लगाना है, कॉस्ट प्राइस वाली रेट नहीं लगाना है। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? हट जाए स्टॉक रिजर्व, काम खत्म, बहुत ईजी है। क्लियर है कि नहीं? अब आ जाए लास्ट एडजस्टमेंट कौन सा, इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन। समझ में आया कि नहीं? कौन सा? Inter branch transaction. Inter branch transaction क्या होते हैं बेटा? एक हेड ऑफिस है और उस हेड ऑफिस की कई सारी ब्रांचेस हैं। एक हेड ऑफिस है और उसकी कई सारी ब्रांचेस हैं, branches 1, branch 2, branch 3, branch 4, branch 5, ढेर सारी ब्रांचेस हैं। और ब्रांच ब्रांच आपस में ट्रांजेक्शन करती हैं। मतलब जैसे ब्रांच 1 ब्रांच 2 को गुड्स भेज दे, ब्रांच 2 ब्रांच 1 को गुड्स भेज दे। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो ऐसे ट्रांजेक्शन कौन से ट्रांजेक्शन कहलाते हैं? That transaction is inter branch transaction. इनको कौन से ट्रांजेक्शन बोलते हैं बच्चों? इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन बोलते हैं। बात समझ में आई कि नहीं? तो भैया ये तो हो गए आपके इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन। अब इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन की काउंटिंग एचओ कैसे करता है वो हमारे कोर्स में है, और इसका सेपरेट क्वेश्चंस भी आता है एग्जाम में, कई बार आता है। जब मैं एग्जाम दे रहा था तब यही क्वेश्चन मेरी एग्जाम में आया था इसी का, तो आपके एग्जाम में भी यही आएगा, मेरे को आज भी याद है। समझ में आया कि नहीं? बहुत ईजी है और कई बार पूछा जाता है। इसको बोलते हैं इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन। अब यहां एचओ कैसे अकाउंटिंग करेगा तो समझो, जैसे ये एचओ है, अब एचओ ने, अभी एचओ को छोड़ो, ब्रांच को समझो, से ब्रांच वन ने, ब्रांच वन ने ब्रांच टू को गुड्स भेजा। समझ में आ रहा कि नहीं? किसने, जोर से बोलो, ब्रांच वन ने किसको भेजा है? ब्रांच टू को गुड्स भेज दिया। तो ब्रांच कभी ये नहीं मानती कि उसने गुड्स ब्रांच को भेजा है, भेजती डायरेक्ट है, क्योंकि इंस्ट्रक्शन किसका होता है? एचओ का। एचओ इंस्ट्रक्शन देता है ब्रांच वन को कि भैया ब्रांच टू में गुड्स की कमी है, वहां भेज दो। समझ में आ रहा कि नहीं? तो ब्रांच ये नहीं मानती कि गुड्स उसने ब्रांच को भेजा है। ब्रांच वन ये मानेगी कि उसने गुड्स किसको भेजा है, फटाफट बोलो, एचओ को भेजा है। और ब्रांच वन अपनी बुक्स में क्या अकाउंटिंग एंट्री डालेगी? अगर मैं बोलूं आपसे तो ब्रांच वन अपनी बुक्स में एंट्री डालेगी कि उसने तो गुड्स रिटर्न कर दिया है। समझ में आ रहा कि नहीं? तो क्या एंट्री डालेगी वो? सारे बच्चे बताओ, ब्रांच वन अपनी बुक्स में क्या एंट्री डालेगी? एचओ अकाउंट डेबिट। भैया एचओ को भेजा है तो एचओ को एंट्री डेबिट कर देगी, एचओ को डेबिट दे देगी, बोलो आया ना। और टू क्या लिख देगी यहां पर? गुड्स रिसीव फ्रॉम एचओ, मतलब वो रिटर्न हो गया, ब्रैकेट में रिटर्न लिख देता हूं मैं। समझ में आ रहा कि नहीं? वो मानेगी कि गुड्स हमने रिटर्न कर दिया है, वो कभी भी ये नहीं मानेगी कि उसने ब्रांच किसी दूसरी ब्रांच को भेजा है, तो यही मानेगी कि भैया उसने गुड्स किसको भेज दिया है, जोर से बोलो, एचओ को भेज दिया है। अब ये दूसरी ब्रांच का सोचो, दूसरी वाली ब्रांच को गुड्स मिला कि नहीं? लेकिन दूसरी वाली ब्रांच भी ये नहीं मानेगी कि ब्रांच वन ने गुड्स भेजा है, वो हमेशा मानेगी कि गुड्स किसने भेजा है, फटाफट बोलो, हेड ऑफिस ने भेजा है। तो वो अपनी बुक्स में क्या एंट्री डालेगी, जोर से बोलो, goods receive from HO account debit. वो कभी ब्रांच नहीं लिखेगी। टू, सारे बच्चे बताओ क्या लिख देगी, बोलो, एचओ अकाउंट, वो अपनी बुक्स में एचओ लिख लेगी। क्या ये बात समझ में आई? भेजती एक ब्रांच दूसरी ब्रांच को गुड्स हैं, लेकिन वो अपनी बुक्स में एक दूसरे के अकाउंट ओपन नहीं करते, एक दूसरे की ब्रांच के नाम नहीं लिखते, वो सारे ट्रांजेक्शन किसके थ्रू मानते हैं, किससे हो रहे हैं, फटाफट बोलो, एचओ से हो रहा है। मतलब जो भी आ रहा है जा रहा है वो किसके थ्रू आ रहा है, एचओ के थ्रू। अब एचओ को दिक्कत है, एचओ अपनी बुक्स में क्या लिखे? एक्चुअल में एचओ में ना तो गुड्स आया है ना गुड्स गया है। बात समझ में आ रही कि नहीं? तो आपको क्या करना पड़ेगा, एंट्री रिवर्स करना पड़ेगी। कैसे? इसने अपनी बुक्स में एचओ अकाउंट को डेबिट कर दिया है, तो एचओ इस ब्रांच को अपनी बुक्स में क्या देगा, क्रेडिट देगा। बोलो हाँ है ना? इसने एचओ को क्रेडिट कर रखा है तो इस ब्रांच को अपनी बुक्स में वो क्या दे देगा, डेबिट दे देगा। समझ में आया कि नहीं? मतलब करेगा क्या वो, रिसीविंग पार्टी को डेबिट कर देगा और सेंडिंग पार्टी को क्या दे देगा, क्रेडिट दे देगा, तो काम खत्म हो जाएगा। बात समझ में आ रही कि नहीं? मतलब वो पहले दो एंट्री डाले गुड्स रिसीव करने की फिर भेजने की, उससे अच्छा वो डायरेक्ट एंट्री डाल देगा। तो एचओ अपनी बुक्स में हमेशा क्या एंट्री डालता है, सारे बच्चे बताओ, एचओ अपनी बुक्स में क्या एंट्री डालेगा, सेंडिंग ब्रांच अकाउंट डेबिट। किसको दे देगा, सेंडिंग ब्रांच। बताओ मेरी बुक्स में कौन सी वाली ब्रांच सेंडिंग ब्रांच थी, ब्रांच वन, तो मैं ब्रांच वन को डेबिट दे दूंगा, सॉरी रिसीविंग ब्रांच डेबिट, कौन सी फटाफट बोलो, रिसीविंग, जिसको रिसीव हो रही है उससे पैसा लेंगे ना, तो किसको डेबिट दे देंगे फटाफट बोलो, रिसीविंग ब्रांच को डेबिट दे देंगे और सेंडिंग ब्रांच को क्या दे देगा फटाफट बोलो, क्रेडिट दे देगा। क्या ये बात समझ में आएगी नहीं? तो एंट्री क्या होगी लिख लो, एचओ अपनी बुक्स में क्या लिखेगा, रिसीविंग ब्रांच अकाउंट डेबिट, जिसको भी रिसीव होगी असेट उसको डेबिट कर देंगे, और सेंडिंग ब्रांच को क्या कर देंगे, फटाफट बोलो, क्रेडिट कर देंगे। समझ में आया कि नहीं? या चाहो तो दो एंट्री डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। मैं दो एंट्रियां डाल के बताऊं एचओ की बुक्स में, सोचो पहले गुड्स रिसीव हुआ ब्रांच वन से, तो वो एंट्री डालेगा goods send to branch account debit to branch one, और फिर भेजने की एंट्री डालेगा तो वो गुड्स गुड्स कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली एंट्री यही बचेगी। क्लियर? तो वो बस केवल इतनी एंट्री डालेगा, तो एंट्री क्या हो जाएगी, branch two account debit to branch one. Clear है कि नहीं? इजी। इसने एचओ को डेबिट किया है तो ये ब्रांच वन क्रेडिट हो जाएगी, और इसने एचओ को क्रेडिट कर रखा है तो यहाँ ब्रांच टू डेबिट हो जाएगी। क्लियर है कि नहीं? तो रिवर्स अपोजिट, आपको पता है हमारी बुक्स में जो डेबिट चल रहा है एचओ की बुक्स में वो क्रेडिट चलेगा, और जो हमारी बुक्स में क्रेडिट चल रहा है वो एचओ की बुक्स में डेबिट चलेगा, बस अपोजिट नाम से। तो एचओ इस तरह से अकाउंटिंग कर लेता है। इसको क्या बोलते हैं, फटाफट बोलो, इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन। समझ में आया कि नहीं? मतलब क्या मानोगे गुड्स किसको भेजा गया है, जोर से बोलो। ब्रांच तो हमेशा यही मानेगी गुड्स किसको भेजा गया है, एचओ को, और दूसरी वाली ब्रांच भी आने की गुड्स कहां से आ रहा है, एचओ से। तो एचओ क्या करता है, हर एक ट्रांजेक्शन की एंट्री नहीं डालता, एचओ मंथली वीकली बेसिस पर स्टेटमेंट बुला लेता है कि भैया किस ब्रांच ने क्या क्या भेजा है। उस स्टेटमेंट के बिहाफ पर एक रफ पेज में एक स्टेटमेंट बना लेता है। रफ पेज में क्या बना लेता है, फटाफट बोलो, स्टेटमेंट, और ओवरऑल नेट बैलेंसेस निकाल लेता है। ओवरऑल क्या निकाल लेता है, और लास्ट में इनको डेबिट क्रेडिट दे देता है। बात समझ में आई कि नहीं, बोलो। तो क्या करेगा एचओ, सारे बच्चे जल्दी से बताओ, एचओ क्या करेगा, मंथली वीकली बेसिस पर ब्रांचेस से क्या मंगाएगा, इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन की इंफॉर्मेशन मंगाएगा। उस इंफॉर्मेशन से क्या बनाता है, statement of inter branch transaction, और स्टेटमेंट बना के क्या कर लेगा, अपनी बुक्स में एक जनरल एंट्री डाल देगा, काम खत्म हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं? एग्जाम में आपको ये स्टेटमेंट और एक सिंगल जनरल एंट्री करने आती है कि एचओ की बुक्स में जनरल एंट्री क्या होगी बताओ। तो आपको सबसे पहले तो ये स्टेटमेंट बनाना आना चाहिए। क्या बनाना चाहिए फटाफट बोलो, statement. Statement is very easy, हमेशा याद रखो कौन सी ब्रांच को डेबिट करोगे, जोर से बोलो, रिसीवर को डेबिट करेंगे और सेंडर को हमेशा क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। बस इतना याद रख लो, काम खत्म हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं, कोई डाउट? चलो तो देखो जरा क्वेश्चन कैसा आएगा। क्वेश्चन कुछ इस तरह से आएगा, दिया हुआ है, A Calcutta head office pass the one entry at the end of the month, लिखा है एंड में एंट्री डालता है, वो भी कब, मंथ के एंड में, to adjust the position arising out of inter branch transaction. Inter branch transaction के कारण जो ड्यूरिंग the year में ट्रांजेक्शन हुए उसके कारण जो भी मंथ में ट्रांजेक्शन हुए उसकी एक सिंगल एंट्री डालना चाहता है।
Following inter branch transaction in April, make the entry in Calcutta head office. बोल रहे हैं ये ट्रांजैक्शन हुए हैं, आपको जनरल एंट्री डालना है। तो जनरल एंट्री डालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा अपने, बना लेते हैं। सबसे पहले ट्रांजैक्शन किसने किए हैं फटाफट बोलो, दिल्ली ब्रांच। कौन सी ब्रांच कर रही है? दिल्ली। तो मैं यहाँ लिख लूंगा दिल्ली ब्रांच। मैंने चार ब्रांचेस हैं, चारों ब्रांचेस के कॉलम बना रखे हैं डेबिट क्रेडिट के लिए। क्लियर। दिल्ली ब्रांच ने सबसे पहला ट्रांजैक्शन कौन सा किया है देखो, सबसे पहले ट्रांजैक्शन क्या हुआ भैया, इसको रिसीव हुआ गुड्स किससे, नागपुर से हुआ है कि नहीं? तो पहले तो भैया इसको रिसीव हो रहा है। अब सारे बच्चे बताओ रिसीवर पार्टी क्या होती है, जोर से बोलो। डेबिट होती है। रिसीव पार्टी क्या होती है, जोर से बोलो, डेबिट होती है। तो मैं लिख रहा हूं रिसीव गुड्स, दिल्ली ब्रांच को रिसीव हुआ है पहला गुड्स, हुआ है कि नहीं? और किससे रिसीव हुआ वो बात की बात है, लेकिन दिल्ली ब्रांच को डेबिट देना पड़ेगा कि नहीं, क्योंकि इसको रिसीव हो रहा है। तो रिसीवर ऑलवेज डेबिट। क्या ये समझ में आया कि नहीं? तो करो रिसीवर को डेबिट। कितने से डेबिट कर दूं, किस किस से? नागपुर से 9000 का और अहमदाबाद से कितने का, 6000। टोटल मिला के कितने रुपए का गुड्स रिसीव हुआ होगा दिल्ली को, बोलो, 9 और 6 15। तो दिल्ली ब्रांच को मैं 15,000 से क्या दे रहा हूं, फटाफट बोलो, डेबिट, क्योंकि इसको रिसीव हुआ। और जिसने भेजा होगा उसको क्रेडिट दे देते हैं। किस किस ने भेजा था फटाफट बोलो, नागपुर, नागपुर ने कितने का भेजा, 9000 का। और अहमदाबाद ब्रांच ने कितने का भेजा है, 6000। तो 6000 रुपए का इनको दोनों को क्रेडिट दे दिया। हो गया 15,000 का debit credit. Receiver debit, sender credit, clear. इसके बाद देखो जरा, फिर बोल रहे हैं गुड्स सेंड किया। अब बताओ गुड्स सेंड किया है तो दिल्ली ब्रांच को मेरे को क्या देना पड़ेगा? ये गुड्स सेंड कर रहे हैं, बताओ दिल्ली ब्रांच को अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, जोर से बोलो, सुनाई नहीं दिया सर। क्रेडिट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? Credit, send goods. तो दिल्ली ब्रांच को हम क्रेडिट करेंगे कितने रुपए से, कितने का गुड्स भेजा है इसने, 15 और 12, टोटल मिला के कितने का, 15 और 12 कितना हो गया, 27। तो दिल्ली ब्रांच को 27,000 से क्रेडिट दे देता हूं। डेबिट उसको दे देता हूं जिसके पास मिला होगा। अब मिला किसको होगा ये, एक तो अहमदाबाद ब्रांच को 15,000 का मिला होगा, तो अहमदाबाद ब्रांच को 15,000 रुपए से डेबिट दे देता हूं। और दूसरा किसको मिला होगा, जोर से बोलो, नागपुर ब्रांच को 12,000 का, तो नागपुर ब्रांच को 12,000 से डेबिट दे दिया। समझ में आ गया, ये था ट्रांजेक्शन हुआ। उसके बाद क्या भेजा भैया, बीआर मिला। क्या मिला फटाफट बोलो, बीआर मिला। ठीक है भैया, बीआर ले लो। बताओ बच्चों, बीआर रिसीव हुआ, अच्छा रिसीविंग पार्टी को डेबिट, अरे हाँ है ना, रिसीविंग पार्टी को डेबिट, तो रिसीवर पार्टी को डेबिट दे देते हैं। सारे बच्चे बताओ कितना डेबिट दे दूं इसको, कितने रुपए का बीआर मिला होगा, 9,000। तो दिल्ली ब्रांच को 9,000 से डेबिट।
क्रेडिट किसको कर दूं? सेंडर। सेंडर कौन होगा? किसने भेजा था ये? अहमदाबाद। अहमदाबाद ब्रांच को क्या दे दें? जोर से बोलो, क्रेडिट। कितने रुपए से? समझ में आ गया? ठीक है सर। और देखो एक और टिया है, सेंड एक्सेप्टेंस। एक्सेप्टेंस का मतलब होता है बीआर। एक्सेप्टेंस का मतलब क्या है, फटाफट बोलो। बीआर, कि भैया हमने बीआर भेजा, मतलब बेसिकली बीपी एक्सेप्ट किया, उसको हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि बीआर हमने भेजा। क्लियर है कि नहीं? तो सारे बच्चे बताओ सेंड एक्सेप्टेंस क्या हो जाएगा, इसको हम लिख देते हैं सेंड बीआर। अब बीआर सेंड किया है, सारे बच्चे बताओ, तो दिल्ली ब्रांच को क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट देना पड़ेगी। अरे हाँ है ना। और रिसीवर को क्या कहेंगे? डेबिट। तो सेंडर को हम क्रेडिट कर देंगे। सारे बच्चे बताओ कितने रुपए का क्रेडिट? छह और तीन, कितने रुपए से दे दें क्रेडिट? छह और तीन कितना हो गया? नौ हजार। नौ हजार से दिल्ली को क्रेडिट देंगे। डेबिट कितने से दोगे? किस किस को डेबिट करना है? नागपुर को छह हजार से, नागपुर को छह हजार से डेबिट दे देंगे, और अहमदाबाद ब्रांच को तीन हजार से डेबिट दे देंगे। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? ये रिसीवर हो जाएंगे क्योंकि हमने भेजी है। क्लियर? ये किसके ट्रांजेक्शन हो गए? इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन किसके हो गए? चारों दिल्ली के। इसके बाद किसके ले लें? कानपुर। तो अब इसके बाद कानपुर ब्रांच डाल देते हैं हेडिंग। ऊपर के ट्रांजेक्शन के अलावा कुछ कानपुर ब्रांच ने भी ट्रांजेक्शन किए हैं जो ऊपर में इंक्लूड नहीं है। कानपुर ब्रांच ने क्या क्या किया है? बोल रहा है सबसे पहले तो गुड्स रिसीव हुआ। कानपुर ब्रांच को क्या रिसीव हुआ? जोर से बोलो। इसने पहला गुड्स रिसीव। भैया बताओ गुड्स कितना रिसीव हुआ? रिसीव हुआ है कानपुर ब्रांच को, तो कानपुर ब्रांच को गुड्स रिसीव हुआ तो डेबिट देना पड़ेगी। तो भैया कितने का गुड्स रिसीव हुआ कानपुर ब्रांच को? पंद्रह और छह, कितना हो गया? पंद्रह और छह, इक्कीस हजार। अरे हाँ है ना। तो कानपुर ब्रांच को इक्कीस हजार रुपए से क्या दे दूं? जोर से बोलो, डेबिट। और क्रेडिट किसको दूं? सेंडर। सेंडर कौन कौन होंगे इसके यहां? सेंडर कौन है? नागपुर और दिल्ली। तो नागपुर को पंद्रह हजार रुपए से क्रेडिट दे देते हैं, और दिल्ली ब्रांच को कितने रुपए से क्रेडिट दे दूं? नौ हजार। नौ हजार है कि छह हजार? छह हजार। समझ में आया कि नहीं? दे दिया, डेबिट देना था, क्रेडिट कर दिया छह हजार।
मैंने गड़बड़ लिखा, क्रेडिट में लिखना है ना, सही तो लिख रहा था, 6000 क्रेडिट। अब सही है ना। कानपुर को हमने डेबिट दे दिया क्योंकि उसको गुड्स रिसीव हुआ है, और सेंडर कौन कौन है, दिल्ली, उनको क्रेडिट दे दिया। क्लियर है कि नहीं? और नागपुर, इनको क्रेडिट कर दिया। इसके बाद बताओ बच्चों, नेक्स्ट, नेक्स्ट दे रखा है कैश सेंड, क्या भेजी फटाफट बोलो। अब भेजी है, बताओ बेटा क्या होगा, कैश, कैश भेजी, बताओ क्या करोगे, किसको क्रेडिट करोगे? नागपुर को क्रेडिट करना पड़ेगा। कितने की क्रेडिट भेजी है, 3 और 6, 9 की। तो नागपुर को क्या दे दूँ, क्रेडिट दे दूँ, कितने रुपए से, 9000 से, 3 और 6। और नागपुर को, सॉरी कानपुर को हमने 9000 से क्या कर दिया, फटाफट बोलो, क्रेडिट कर दिया क्योंकि कानपुर ने भेजी है। और सारे बच्चे बताओ डेबिट किस किस को कर दूँ अब, नागपुर को 3000 से डेबिट, और दिल्ली को कितने से डेबिट, 6000 से, 6000 से दिल्ली को डेबिट कर दो, काम खत्म करते बनेगा। ये कानपुर ब्रांच का मैटर भी निपट गया। कानपुर के बाद कौन है, नागपुर। कौन सी ब्रांच है फटाफट बोलो, नागपुर ब्रांच ले लेते हैं। नागपुर ब्रांच ने क्या क्या किया, नागपुर ब्रांच ने 3 ट्रांजेक्शन किए। एक तो गुड्स भेजा है, सेंड गुड्स। सारे बच्चे बताओ गुड्स भेज रहे हैं तो नागपुर ब्रांच को क्या करना पड़ेगा, जोर से बोलो। सेंडर को क्रेडिट देना पड़ेगी, गुड। तो सेंडर को क्रेडिट दे देते हैं। नागपुर को कितने रुपए का गुड्स भेजा है, 9000। 9000 से नागपुर को क्या दे दूँ, क्रेडिट, 9000 से क्रेडिट। और ये मिला किसको, अहमदाबाद को मिला है, तो अहमदाबाद को क्या दे दें, डेबिट 9000 से। इसके बाद फिर से रिसीव्ड बी आर, अब बताओ रिसीवर हो गई है, जल्दी जल्दी बताओ रिसीवर में क्या होगा, ये डेबिट करना पड़ेगी नागपुर को, कितने रुपए से, 9000। और किससे बी आर रिसीव हुआ इसको, अहमदाबाद से, तो अहमदाबाद को क्या करना पड़ेगा, 9000 से क्रेडिट। समझ में आ गया? लास्ट एक और दे रखा है, रिसीव्ड कैश, फिर से कैश रिसीव हुआ, हाँ भैया, रिसीव्ड कैश कितना? रिसीवर को डेबिट करना पड़ेगा तो पांच हजार से डेबिट होगी। कौन सी ब्रांच? नागपुर। और क्रेडिट किसको करना पड़ेगा? सेंडर। सेंडर कौन है? अहमदाबाद। पांच हजार। हो गए सारे ट्रांजेक्शन। बस सारे ट्रांजेक्शन करने के बाद टोटल लगा लो इनका। कोई दिक्कत नहीं, आप सारे डेबिट क्रेडिट के टोटल बता दो, डेबिट का टोटल बता दो, क्रेडिट का टोटल बता दो, बताओ जल्दी से। इधर डेबिट साइड का टोटल कितना हो रहा? पंद्रह, नौ और छह, कितना हो गया? हाँ बेटा थर्टी। चलो इधर सत्ताईस, नौ और छह कितना हो रहा? फोर्टी टू आ रहा, ठीक है। अब बताओ किस साइड का टोटल ज्यादा है? क्रेडिट साइड का कितना क्रेडिट टोटल ज्यादा है? बारह हजार। इसका मतलब इस ब्रांच को बारह हजार से क्या किया जाएगा? जोर से बोलो, क्रेडिट। जिस साइड का टोटल ज्यादा है बस वो बैलेंस लिखते जाओ। इसको बारह हजार से क्रेडिट करेंगे, नीचे लिख दो। कितना लगा लो टोटल? कानपुर का इक्कीस आ रहा है और यहां क्या आ रहा है? नौ हजार आ रहा है। बताओ कितना ज्यादा है डेबिट साइड में? टोटल जिस साइड ज्यादा है कितना ज्यादा है? बारह हजार। मतलब इसको बारह हजार से क्या करना पड़ेगा? फटाफट बोलो, डेबिट। डेबिट क्यों? डेबिट साइड का टोटल ज्यादा है तो डेबिट करेंगे इसको। इधर बताओ नेक्स्ट, जोड़ो बारह छह तीन नौ पांच, कितना रहा टोटल? थर्टी फाइव थाउजेंड। और इधर थर्टी थ्री थाउजेंड। कितने रुपए का डिफरेंस आ रहा है? दो हजार का किस साइड? तो इसको डेबिट करेंगे दो हजार से। इसका टोटल लगा लो, पंद्रह तीन अठारह और नौ सत्ताईस। इधर का टोटल लगा लो ट्वेंटी नाइन। इधर कितने रुपए ज्यादा आ रहा है? दो हजार क्रेडिट साइड में, तो दो हजार इसको क्रेडिट करेंगे। बस मिल गया आपको अकाउंटिंग। एचओ अपनी बुक्स में एक एंट्री डाल देगी। क्या एंट्री डाल देगी? सारे बच्चे जल्दी से बताओ कौन सी ब्रांच को डेबिट करना है। दिल्ली को क्या करना पहले तो ये बताओ, दिल्ली को क्या करोगे बोलो?
दिल्ली को क्या कर दें? दिल्ली को क्रेडिट करना है। ठीक है भैया, दिल्ली को क्रेडिट में लिख देते हैं। टू करके लिख दूं? टू दिल्ली, कितना? बारह सौ। और किसको क्रेडिट करना है? अहमदाबाद। अहमदाबाद को भी क्या करना है? क्रेडिट करना है। इसको भी क्रेडिट डाल देते हैं। डाल दें? टू लिख दूं? टू मतलब क्रेडिट। हाँ, कितना? दो सौ। डेबिट किस किस को करना है? कानपुर और नागपुर को। कानपुर को क्या कर दूं बोलो? डेबिट लिख देता हूं, कानपुर डेबिट। कितने रुपए से? बारह हजार से। और किसको डेबिट करना है? नागपुर को डेबिट करना है। कितने रुपए से? दो हजार से। बताओ ये एंट्री कौन डाल रहा है पहले तो ये बताओ, कब? महीने के लास्ट में। तो एचओ को बहुत सारे इंटर ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करने से बच जाएगा कि नहीं? तो एचओ की बुक्स में ये वाली एंट्री हो जाएगी। आपको एग्जाम में ये एंट्री करने आएगी, लेकिन उससे पहले आपको क्या बनाना पड़ेगा? जोर से बोलो, स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा। ये स्टेटमेंट बनाने आएगा और ये एंट्री आएंगी, इसके नंबर मिल जाते हैं दस नंबर। बताओ कोई बुरा है क्या? कर लोगे? इसको बोलते हैं inter branch transaction. I hope सबको समझ में आ गए होंगे। तो क्या याद रखना है इंटर ब्रांच ट्रांजेक्शन में? भैया जो भेजने वाला है उसको क्या करोगे? डेबिट। और जो रिसीव करने वाला है उसको क्या कर दोगे? अच्छा, रिसीवर को डेबिट करेंगे, पक्का? ध्यान रख लो भैया, जो रिसीवर है उससे पैसा लेंगे, ऐसे याद रखो, जो रिसीवर है उससे पैसा लेंगे तो वो हमारा डेटर हुआ, और सेंडर है उसको देंगे तो वो हमारा क्रेडिटर हो गया। समझ में आया कि नहीं? तो रिसीवर ऑलवेज डेबिट और सेंडर ऑलवेज क्रेडिट। क्लियर? याद रहेगा विदिता, विदिता हर्षवर्धन, ओके, बन जाएगा करते ही। तो ये थे बेटा हमारे आठ के आठ एडजस्टमेंट हो गए। बस अब जो हमको पढ़ना है केवल मेथड पढ़ना है। क्या पढ़ना है फटाफट बोलो? मेथड। कि अकाउंटिंग की मेथड्स क्या होती हैं। एडजस्टमेंट हर मेथड में यही रहेंगे आठ गिनती के। अब बचेंगी केवल मेथड, जैसे फाइनल अकाउंट ब्रांच के इनकॉर्पोरेट करने की तीन मेथड्स हैं, separate finalisation method, average method, detail methods. तो ये कुछ मेथड्स हैं, इन मेथड्स को हम डिस्कस कर लेंगे तो अपने आप ब्रांच बनने लगेगा, इंडिपेंडेंट ब्रांच। डिपेंडेंट ब्रांच में कुछ पढ़ाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इंडिपेंडेंट ब्रांच में ब्रांच अकाउंट बनाना सीख जाओगे तो वहां अपने आप ही बन जाएगा सब कुछ। तो branch chapter is very easy, बस ये आठ एडजस्टमेंट आपको आते हैं तो समझ में आया कि नहीं? अब बताओ क्या ये आठों एडजस्टमेंट सबको समझ में आ गए?
तो बस कल से हम इनको पढ़ लेंगे एक एक करके, तीनों मेथड्स को एक बार गो थ्रू कर लेंगे तो ये इंडिपेंडेंट ब्रांच हो जाएगी। तीन मेथड डिपेंडेंट ब्रांच में वो पढ़ लेंगे, डेटर, स्टॉक एंड डेटर और एक रिटेल और एक फाइनलाइजेशन है। फाइनलाइजेशन तो खैर वो अपने आप बनी जाएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए तीन पढ़ना है वहां पर भी, डेटर, स्टॉक एंड डेटर और एक रिटेल प्राइस मेथड। बस काम खत्म है। तीन मेथड वहां है, तीन यहाँ है, टोटल मिला के छह मेथड्स हैं, काम खत्म। It is easy. अभी थोड़ी सी ओवरऑल समरी समझ में आई कि नहीं ब्रांच की? पढ़ने का तरीका समझ में आया? हाँ, धुएं में लठ नहीं मानना है कि कहीं भी कुछ भी पढ़ रहे हो। एडजस्टमेंट यही है बेटा, क्लियर? चलो तो इतना पढ़ के आओ, बाकी मिलते हैं कल, बाय बाय। सर बीकॉम की एग्जाम सात से दस है, ओके कब से? कल ही है? ओहो हाँ, मेरे को शेड्यूल भेज दो एक बार, मैं देख लेता हूँ, उस दिन अपन टाइम एडजस्ट कर लेंगे। ओके बेटा, चलो तो मिलते हैं कल, बाय बाय।